Hello everyone, welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak and I welcome you all on the largest YouTube platform for civil service preparation. आप सबका स्वागत है दोस्तों। हम लोग पिछले क्लास के अंदर NCERT की सीरीज़ को कर रहे थे, उसी को ही कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि NCERT में जो चैप्टर नंबर टू है उसको कैसे डील किया जा सकता है सर, ठीक है ना। तो इन द प्रीवियस session आप में से जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको मैंने क्रोनोलॉजी ऑलमोस्ट पूरी समझा दी थी, और अगर आप पिछले क्लास को याद करोगे तो we had discuss the chronology in the post Harappan period sir, ठीक है ना। तो हम लोग ने इनफैक्ट जब ये चैप्टर की शुरुआत की थी तो मैंने आपको पूरी क्रोनोलॉजिकल डेवलपमेंट भी बताया था और आपको बताने की कोशिश की थी कि इसकी क्रोनोलॉजी को कैसे डील किया जा सकता है। जब हमने ये क्रोनोलॉजी को शुरू किया था तो पहले तो हमने स्टोन एज के बारे में थोड़ी बहुत क्रोनोलॉजी में डिस्कशन किया था। ये जो पीरियड है this is known as pre historic India. Pre history क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम लोग को डायरेक्ट सोर्सेज नहीं मिल रहे इतिहास के सर, ठीक है। तो we have already covered up that part sir, ठीक है। या उसकी क्रोनोलॉजी देख ली थी, पैलियोलिथिक पीरियड, मीसोलिथिक पीरियड और फिर नियोलिथिक पीरियड। हमने ये देखने की कोशिश की थी कि कैसे स्टोन एज की शुरुआत हुई। यही स्टोन एज के अंतर्गत over period of time chalcolithic period आया जहां से कॉपर की शुरुआत होती है सर, ठीक है ना। तो we find कि the metal age started over a period of time. ये जो मेटल एज है इसमें कॉपर आया और कॉपर के बाद over period of time iron age आएगा सर, ठीक है। जब ये आयरन एज के अंदर हम लोग जा रहे हैं, इसी पीरियड के समय पे हमको किसका डेवलपमेंट दिख रहा है, वैदिक एज का डेवलपमेंट दिखेगा। कॉपर के पहले हमको बाद में हमको ब्रॉन्ज एज भी दिख जाती है, जिसे हम लोग इंडस वैली सिविलाइजेशन के रूप में भी पहचानते हैं, राइट सर, ठीक है ना। तो in the previous sessions we have already covered up what is Indus Valley civilization और मैंने आपको वैदिक एज का भी पूरा ब्रीफ history बता दिया था सर, ठीक है। खास करके आयरन एज जो पीरियड है वो कहाँ पे मिलता है, लेटर वैदिक पीरियड के अंदर हमको मिलता है, और जो वैदिक के अंदर जो अर्ली वैदिक पीरियड है वो हमको प्रारंभिक समय के अंदर दिखेगा सर, ठीक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन की टाइम फ्रेम अगर आप याद करोगे तो 2600 से लेके 1800 बीसी तक का जो पीरियड है that was the period of Indus Valley civilization before common era की हमने बात की थी। जीरो के इस साइड का जो पीरियड है इसे बिफोर कॉमन एरा कहते हैं। उसके बाद हमने वैदिक एज को देखा था और वैदिक एज के अंतर्गत मैंने आपको अर्ली वैदिक पीरियड के बारे में डिस्कस किया कि किस तरह से 1500 से लेके 1000 बीसी तक का जो पीरियड है that is the early Vedic period, and 1000 से लेके इनफैक्ट हमने देखने की कोशिश की थी 600 बीसी तक का पीरियड है that is known as the later Vedic period, है ना। तो पिछले क्लास को अगर आप याद करोगे तो we have already covered up what is the later Vedic period, मैंने आपको ये भी बता दिया है। इनफैक्ट ये जो लेटर वैदिक पीरियड चल रहा था इसी के कंटेम्प्रेरी में हमको मेगालिथिक एज भी दिख जाती है। तो हमने पिछले क्लास के अंदर मेगालिथिक एज के बारे में भी देखा था और मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि इसमें हमको बरियल्स मिलते हैं, खास करके बड़े बड़े बोल्डर के ऊपर बरियल दिखेंगे सर, ठीक है। स्टैंडर्ड सिक्स की NCERT में मेगालिथिक पीरियड को अच्छी तरह से मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। फर्दर एक्सप्लेनेशन हम लोग करेंगे जब आप हमारे कोर्सेज के अंदर जुड़ोगे या मैं तमिलनाडु बोर्ड की किताब को यहाँ थोड़ा बहुत डिस्कस कराऊंगा सर, ठीक है ना। तो ये एक बरियल्स थे, यहाँ पे दफनाया जाता है, खास करके साउथ इंडिया के अंदर हमको दिखेंगे एंड इसी को ही हम लोग मेगालिथिक पीरियड के रूप में भी पहचानते हैं।
Over a period of time मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि 600 बीसी तक आते आते भारत का इतिहास पूरा बदल गया। क्यों बदल गया? क्योंकि बड़े बड़े और छोटे छोटे किंगडम्स यहाँ से डेवलप होने की शुरुआत होती है और यही पीरियड को महाजनपद के पीरियड के रूप में पहचानते हैं। जब ये महाजनपद का पीरियड डेवलप हो रहा था, इसी कंटेम्प्रेरी पीरियड के समय पे हमने ये भी देखने की कोशिश की थी, we also find the development of Buddhism and we also find the development of Jainism sir, ठीक है ना। तो पिछले क्लास को अगर आप याद करोगे तो मैंने आपको थोड़ी बहुत पॉइंट बताई थी कि यहाँ पे 16 महाजनपद का निर्माण हो रहा था। ये 16 महाजनपद के अंतर्गत हमको देखने को मिल रहा है कि बुद्धिज्म और जैनिज्म का भी डेवलपमेंट हुआ। मैंने आपको पिछला क्लास जो था उसमें आपको ये बताने की कोशिश की थी कि what factors were responsible behind the rise of the 16 Mahajanapada sir, ठीक है। इनफैक्ट ये जो 16 महाजनपद बन रहे थे इसी को ही सिटी स्टेट्स के रूप में पहचानते हैं। They are known as the development of city states, क्योंकि यहाँ पे एक सिंगल स्टेट कंसेप्ट भी आपको दिख जाएगा। इसी पीरियड के समय पे हमको देखने को मिल रहा है कि अर्बनाइजेशन भी हो रहा है और प्राचीन भारत के अंदर दूसरी बार अर्बनाइजेशन की शुरुआत हुई। इसके लिए ये पीरियड को क्या कहते हैं, सेकेंड अर्बनाइजेशन के रूप में पहचानते हैं सर, ठीक है। आगे समझने की कोशिश करेंगे तो हमने इनकी पॉलिटिकल कंडीशंस भी देखी थी और मैंने आपको बताया था कि इनकी पॉलिटी के अंतर्गत दो प्रकार की सिस्टम आपको दिखेगी। कहीं कहीं पे आपको मोनार्की दिखेगी जहाँ पे राजाशाही एब्सोल्यूट वे के अंदर चलती है, और दूसरे कहीं कहीं पे स्टेट्स के अंदर हमको क्या क्या दिख रहा है, गणसंघ दिख रहा है। ये जो गणसंघ उस टाइम पे एग्जिस्ट किया करते थे, इसी को ही काफ़ी लोग history के अंदर कहते हैं कि ये रिपब्लिकन स्टेट्स हुआ करते थे। मतलब ये है कि यहाँ पे जो राजा था उसका चुनाव होता था, एक से ज़्यादा लोगों के बीच में पावर शेयरिंग होता था। साथों साथ हमको ये भी देखने को मिल रहा है कि हेरिडेटरी लाइन ऑफ सक्सेशन नहीं था जो नॉर्मली मोनार्की के अंदर होता है सर, ठीक है। तो हमने ये सब कंडीशंस देखी थी। हमने आपको ये बताया था कि जब आयरन का मिलना शुरू होता है तो आयरन ने बहुत बड़ा इम्पैक्ट डाला था यहाँ पे वे ऑफ लाइफ के अंदर, क्योंकि आयरन के बेसिस के ऊपर ही एग्रीकल्चर डेवलपमेंट हुआ, आयरन के बेसिस के ऊपर ही आपके वेपन्स बनने की शुरुआत होती है, आयरन के बेसिस के ऊपर अलग अलग टूल्स बनते हैं और इसके कारण आपकी जीवन पूरी तरह से बदलाव में आ जाएगी सर, ठीक है। तो in this conditions we have discuss the 16 Mahajanapada. आप पहले क्लास को याद करोगे तो मैंने आपको ये सब कुछ चीज़ें पिछले क्लासेस में पढ़ा दी है, मतलब सैटरडे का क्लास था उसमें मैंने ये सब कुछ आपको करवाया था सर, ठीक है। आज के क्लास के अंदर हम लोग फिर से यहाँ से शुरू करेंगे और ये जो 16 महाजनपद की पूरी जो कहानी है, ये 16 महाजनपद के अंतर्गत हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि ये 16 महाजनपद बन के तो आए सर, ठीक है। So we find the development of 16 Mahajan coming into the picture. Out of the 16 Mahajanapada we come to know that Magadh will be forming its empire sir, ठीक है। ये 16 महाजनपद का मैपिंग भी मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर करवाया था सर, ठीक है। आज मैं आपको क्या करवाऊंगा कि magadh का फॉर्मेशन कैसे हुआ एक एम्पायर के रूप में, उसको भी देखेंगे सर, ठीक है। बट उसके सिवाय हम लोग इनफैक्ट ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि इसमें फैक्टर्स कहाँ कहाँ रिस्पॉन्सिबल थे और magadh के अंदर फिर लेटर ऑन मौर्यस कैसे पावर के ऊपर आया सर, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी कहानी आपको यहाँ से देखने को मिलेगी। बट बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर मैं आपको इन्वाइट करना चाहूँगा मेरे कोर्सेज के ऊपर, खास करके फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई से आ, मेरा नया कोर्स शुरू हो रहा है यानी कि आज 12 हो गई, परसों से सर, ठीक है, 8 to 10 AM I am starting with history optional course, है ना। तो this will include the whole of paper 1 of history optional. इसके अंदर पूरा का पूरा history ऑप्शनल का पेपर 1 कवर कराएंगे हम लोग सर, ठीक है। 8 बजे से 10 बजे के बीच में आपको ये डेली 2 आवर्स दिखेंगे, 5 डेज अ वीक और 6 डेज अ वीक session है, and this will go around 2.5 to 3 months, है ना। तो टोटल 67 सेशंस मैंने यहाँ पे प्लान किए गए, that will come around 134 hours. पकड़ के चलिए 135 घंटे के आसपास हम लोग पूरा पेपर 1 करेंगे। 2 घंटे का डेली live session होगा। अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो you can use this code PN live and get 10% discount on the I would say the courses as well. 21 जुलाई से जनरल स्टडीज़ का मेरा मॉडर्न history का क्रैश कोर्स शुरू हो रहा है, 2021 की जो प्रीलिम्स दे रहे हैं उनके लिए खास है, ठीक है। तो 3 से 5 बजे का कोर्स है, वो भी 21 जुलाई से है, वो भी 2 घंटा है। सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो जीएस और ऑप्शनल दोनों का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा सर, ठीक है, क्योंकि इससे आपको फीस के अंदर भी डिस्काउंट मिलेगा और अभी ऑफर भी चल रहा है। 14 जुलाई तक जीएस और ऑप्शनल का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन लोगे तो टोटल 45% डिस्काउंट है, provided you use this code PN live. Please use this code PN live. 49,680 के अंदर आपका कवर हो जाएगा अगर आप नॉर्मल कोर्स ले रहे हो। उसके सिवा अनअकैडमी आपको ऑफर दे रहा है, प्रॉमिस दे रहा है कि अगर आपने 2 साल से उससे अधिक का सब्सक्रिप्शन लिया और प्रीलिम्स नहीं क्लियर कर पा रहे हो, 1 साल का एक्सटेंशन मिल जाएगा। You will also get the mains I I would say subscription. मतलब ये है कि यहाँ पे अगर आप 1 साल का सब्सक्रिप्शन तो भी ले रहे हो तो 2022 की मेंस तक वैलिड है। आज ले लोगे तो 2022 में जब मेंस आएगी तब, अभी 22 का कैलेंडर भी नहीं आया तो you will get more time as well sir, ठीक है। दूसरा हमारा टेस्ट सीरीज है, practice till you crack it sir, है ना। तो करीबन 80 टेस्ट आपको पूरे साल में मिल जाते हैं, 50 प्रीलिम्स के और 30 मेंस के, फाउंडेशन से लेके एडवांस लेवल तक, ठीक है। ये इसके अंदर कवर किए गए हैं, फ्री के अंदर आपको ये दिख जाएंगे सर, ठीक है। 20 बुक सेट आपको अवेलेबल कराई जाएगी मटेरियल्स के रूप से, हमारी लेक्चर की नोट्स तो आपको इसके अंदर से मिलेगी ही। लोन फैसिलिटी अनअकैडमी आपको अवेलेबल करा के दे रहा है, तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो बिंदास आंखें बंद करके, हम आपके साथ हैं। जनरल स्टडीज़ का लेना हो, ऑप्शनल का लेना हो, और उसमें भी सब्सक्रिप्शन भी दो प्रकार के हैं, जनरल स्टडीज़ के लिए है प्लस सब्सक्रिप्शन या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। आइकॉनिक में आपको फ़ायदा ये है कि आपको एक पर्सनल मेंटर मिलेगा, so you will get a dedicated mentor who will guide you in answer writing, how to proceed, how to learn, and उसके अंदर जो भी 19-20 आपकी जो भी डेली क्वेरीज होती है वो भी सॉल्व हो जाएगी सर, ठीक है। हमेशा आप एक साल का मिनिमम सब्सक्रिप्शन प्लान करिएगा। If you are in college first year और second year, I suggest you go for 2 years of subscription, क्योंकि पहले साल आप फाउंडेशन करिए, दूसरे साल एडवांस कोर्सेज को ज्वाइन करिए, ऑप्शनल भी उसी के साथ साथ आपका हो जाएगा। ये भूलिएगा मत, क्योंकि this will fetch you 10% off on the fees, this will also fetch you free content on Unacademy. ये कोड ऐसा है जो आपका गेटवे है अनअकैडमी के ऊपर, आपको फ्री कोर्सेज दिख जाएंगे। ऑप्शनल का डेडिकेटेड सब्सक्रिप्शन लेना है तो भी एक साल का लीजिएगा, क्योंकि मेरा कोर्स 6-8 महीने के बीच में आपको चलेगा और क्वेरीज भी होती है तो वो भी सॉल्व हो जाएगी। इसके साथ साथ 14 जुलाई से नई बैचेस शुरू हो रही है, आप इसको ज्वाइन करिए, ये बैचेस आपके लिए काफ़ी फायदेकारक होगी।
हमारी नई टेस्ट सीरीज़ है पाथ फाइंडर की, राइस की, वर्ल्ड अफेयर्स की, आप ये टेस्ट सीरीज़ को भी ज्वाइन कर सकते हो। ये फ्री के अंदर है, आपको खाली डिस्काउंट कोड यूज़ करना है P N live to attend this test series. और एवरी संडे हमारा कॉम्बैट भी होता है, 60 questions in 60 minutes, scholarship test है। अगर इसको आपने अच्छे से परफॉर्म किया तो you will also get some goodies from Unacademy. This will also include the subscription. और I would say पिछले पिछले वीक के अंदर 11 तारीख को कॉम्बैट था, उसमें एयरपैड, ये जो आईपैड होता है, आईपैड आपको उसमें फ्री में दिया जा रहा था। खैर, तो ये तो आपकी हो गई अनअकैडमी के बारे में। चलिए वापस आ जाते हैं। हम लोग ने पिछले क्लास के अंदर इसको शुरुआत की थी और मैंने आपको पोस्ट हड़प्पन पीरियड के बारे में क्रोनोलॉजी पूरी समझा दी है सर, ठीक है। ये क्रोनोलॉजी के अंतर्गत मैंने आपको ये बताया था कि the period between 600 to 500 BC, याद आया कि नहीं आया आपको सर, ठीक है। The period between 600 to 500 BC was a very important period क्योंकि this period saw multiple changes in the political situation, this period saw multiple changes in the economical situation, and we also find the development of the coins and the trade and commerce, ठीक है ना। तो हमने आपको इसको बताया था कि ये पीरियड सेकंड अर्बनाइजेशन का पीरियड है और यही सेकंड अर्बनाइजेशन के नाते हमने आपको ये भी बताने की कोशिश की थी कि ओवर पीरियड ऑफ टाइम ये 16 महाजनपद बन के आ गए सर, ठीक है ना। तो अगर आप पिछले क्लास को याद करोगे तो हमने आपको ये सेकंड अर्बनाइजेशन की पूरी कहानी बताई थी और आपको ये बताया था कि ये 16 महाजनपद कहाँ पे आए हैं सर, ठीक है ना। तो हमने मैपिंग कर दिया है, आप अच्छी तरह से मैपिंग कर दीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चंस बहुत आते रहते हैं। इनफैक्ट ये मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछता है यूपीएससी सर, ठीक है ना। एक बार पूछ दिया था कि ईस्टर्न मोस्ट महाजनपद कौन सा है सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। ये आपको पूछेगा कि नेपाल वाले रीजन में या शिवालिक के फुटहिल्स के अंदर कहाँ पे महाजनपद आए हुए हैं सर, ठीक है। तो आपको गंगा यमुना प्लेन है या शिवालिक माउंटेन्स है, आपको सेंट्रल इंडिया दिख जाएंगे, मतलब ये मालवा की तरफ के रीजन्स दिखेंगे, यहाँ वेस्टर्न मोस्ट और एक साउथ के अंदर है सर, ठीक है। विंध्यास के नीचे एक ही महाजनपद डायरेक्टली दिखता है, उसका नाम है अश्मक, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे सर, ठीक है। सो अश्मक करके महाजनपद है, that is the ultimate southern most, वो आपको याद रखना है सर, ठीक है। अब ये जितने भी आपके महाजनपद बने हैं ना सर, ये महाजनपदों के अंतर्गत आपको दो चीजें आपको बताऊंगा सर, ठीक है। इनका डेवलपमेंट एक तो इकोनॉमिक एडवांसमेंट के कारण हुआ है, क्योंकि इकोनॉमी एडवांसमेंट ना हुई होती तो ट्रेड एंड कॉमर्स ना हुआ होता सर, ठीक है। ट्रेड एंड कॉमर्स ना हुआ होता तो अर्बनाइजेशन नहीं हो पाता सर, ठीक है। इनफैक्ट इकोनॉमिक एडवांसमेंट ना होता तो रेवेन्यू टू the state भी नहीं आता सर। आप समझने की कोशिश करिए कि राजा को इनफैक्ट रेवेन्यू भी चाहिए होती है। तो वैदिक युग में क्या हुआ था कि छोटे पॉलिटिकल यूनिट थे जिसे हम लोग कहते हैं जनपद, है ना। In the Vedic age we find a small political unit called as janapada, वहां से ये जनपद बन गए। एक्चुअली आप समझने की कोशिश करिए the story of Mahajanapada. आप जो शब्द देख रहे हो ना सर, ठीक है ना, उसको हम लोग थोड़ा तोड़ ताड़ के पढ़ते हैं सर, ठीक है। महाजनपद जो है वो 600 बीसी के अंदर आपको ये शब्द दिख जाएंगे। महा का मतलब होता है बड़ा सर, ठीक है, और जनपद जो है ये पॉलिटिकल यूनिट है सर, गेटिंग my point. इसकी शुरुआत होती है जन नाम के एक यूनिट के साथ, ठीक है। जन was actually I would say a political unit in the Rigvedic period sir, ठीक है। अगर आपको पता होगा कि ऋग्वेद, जिसका कंपाइलेशन ऐसे टेक्निकली बोला गया है 1500 बीसी ऑनवर्ड्स का पीरियड बोलते हैं, मेरे हिसाब से या आज का जो मॉडर्न डे रिसर्च है वो कहता है कि ऋग्वेद का निर्माण करीबन 6000 बीसी के भी पहले हुआ होगा सर, ठीक है। पर ये ऋग्वेद में अभी किताबों में ये दिया गया है सर, ठीक है। हम लोग एनसीईआरटी के अंदर जो दिया गया है ऑफिशियल अभी जो है, अभी हिस्ट्री राइटिंग को लेके आपको पता होगा कि नई स्पेशल कमेटी भी बनने की कोशिश कराई जा रही है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी के द्वारा, एजुकेशन के द्वारा मूलतः से। और फिर बात हो रही है कि इतिहास में एक पूरा नए दृष्टिकोण को लाने की आवश्यकता है, तो सूनर और later this dates might also change, है ना। तो आप ये अभी तो हम लोग मान लेते हैं कि 1500 बीसी के आसपास आपके यहाँ पे ऋग्वेद का निर्माण हुआ। तो, तो ऋग्वेद का जब निर्माण हुआ, जब कंपाइलेशन हुआ, तो वो पता होगा कि ऋग्वेद जो है वो ऋषियों के द्वारा कंपाइल किया गया है, तो उसके टोटल 10 मंडल है सर, ठीक है। उसमें 10 में से टोटल 7 ऋषियों के द्वारा दिए गए मंडल है, मतलब मेन जो है, तो उसके अलग अलग फॉर्मेशंस है आपके, और उसी के अंदर आपको ये जन नाम की पॉलिटिकल यूनिट दिखती है, जहां छोटे छोटी पॉलिटिकल कंडीशंस में उस टाइम पे छोटे शासक या छोटे कुल, जिसे हम लोग फैमिलीज कहते हैं, वो साथ में रहते थे सर, ठीक है, जिनको चलाने के लिए। ये जो पीरियड था 1500 बीसी के आसपास का पीरियड था सर, ठीक है। उसके बाद ग्रेजुअल जब पीरियड आगे डेवलपमेंट गया और जब लेटर वैदिक पीरियड आया ना, लेटर वैदिक पीरियड कब आएगा सर? 1000 बीसी ऑनवर्ड्स के आसपास सर, ठीक है ना। तो उस टाइम तक आते आते ये जो पॉलिटिकल कंडीशंस थी जिसे हम लोग जन कहते हैं और जिसको रूल करने वाला था राजन, ये राजन को कोई भी हेरिडेटरी इनफैक्ट है ना अपॉइंटमेंट नहीं होती थी, और इनफैक्ट उस टाइम पे छोटे छोटे राज्य हुआ करते थे। वहां से हमको एक दूसरी यूनिट दिखती है जनपद सर, ठीक है ना। So in the later Vedic period we find a political unit called as Janapada sir, ठीक है। ये जो जनपद का निर्माण हो रहा है लेटर वैदिक पीरियड में, जहां पे इनफैक्ट है ना ये गंगा यमुना वाले रीजन्स के अंदर आपको पॉलिटिकल फॉर्मेशंस देखने को मिलेंगे, और इस टाइम पे हमको पता चलता है कि ये जो राजन है ये राजन काफ़ी पावरफुल हो गया था, और राजन जो है अपना साम्राज्य बनाने की शुरुआत कर रहा है। इसके लिए आपको एक पॉलिटिकल वर्ड दिखेगा राष्ट्र सर, ठीक है। So you will find a political unit called as Rashtra which is being formed in the later Vedic period sir, ठीक है। तो 1000 बीसी तक आते आते यहाँ पे पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुए, जन से जनपद बन गया, छोटे छोटे जन इकट्ठे हुए, राजाओं के द्वारा लड़ाई हुई और एक दूसरे को कॉन्कर करके इवेंचुअली छोटे क्लैंस बनने की शुरुआत हुई। ये जो जनपद बन रहे थे इसमें इनके पास लोहा मिल गया, क्योंकि 1000 बीसी तक आते आते मैंने आपको बताया कि आयरन टूल्स थोड़े बहुत मिलने की शुरुआत होती है, लिमिटेड थे बट थोड़े बहुत मिलने की शुरुआत हो जाती है। एंड इसी के कारण हमको देखने को मिल रहा है कि किंगडम सब एक्सपांड करेंगे, रेवेन्यू फॉर्मेशन होगा, और वहां से ही इनफैक्ट हमको क्या देखने को मिला, by 600 BC, by 600 BC we find the formation of Mahajanapada sir. समझ में आया आपको सर? ठीक है। तो आप स्टोरी देखने की कोशिश करिए, पहले वैदिक एज में उसको जन कहते थे, लेटर वैदिक पीरियड में उसको जनपद कहा गया। और उसके बाद हम लोग जब महाजनपद के ऊपर चले गए, जब वैदिक एज का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, बुद्धिज्म जैनिज्म का डेवलपमेंट हो रहा है, तब ये महाजनपद बन के आ रहे हैं, ठीक है। ये महाजनपद के अंतर्गत 16 स्टेट्स बन के आए sir, getting my point और not, 16 states came into the picture. और ये जो 16 स्टेट्स थे इनमें से फिर 4 राज्य बसते हैं और 4 में से इवेंचुअली एक राज्य बनेगा सर, ठीक है। तो ये 16 महाजनपद में से जैसे जैसे समय आगे चला गया सर, ठीक है, तो उसके बाद मौर्यस पावर के ऊपर आएंगे सर, गेटिंग my point. तो मौर्यस कहाँ पे पावर के ऊपर आए? magadh. तो magadh बेसिकली मूलतः से कौन था? एक महाजनपद में से ही एक था, तो 16 स्टेट्स में से एक था। और ये लोग इनफैक्ट अपना पहला साम्राज्य बनाएंगे सर, समझे कि नहीं समझे, गेटिंग my point, है ना। तो हम लोग आज के session के अंदर क्या करने वाले हैं, हम लोग यही देखने वाले हैं कि भाई ये 16 महाजनपद थे, पीछे का चैप्टर हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, we have already covered up the previous portions. ये जो वैदिक एज की पॉलिटिकल कंडीशन है ऋग्वैदिक पीरियड की और लेटर वैदिक पीरियड की, इसको मैं अलग से जब तमिलनाडु की बुक पढ़ाऊंगा सर, है ना, तमिलनाडु बोर्ड की जब किताब के अंदर हम लोग डिस्कशन करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा कि इनकी पॉलिटिकल कंडीशंस क्या थी सर, ठीक है। तो उसमें नहीं जा रहा हूँ क्योंकि फिर हमारा ये एनसीईआरटी के सापेक्ष में जो डिस्कशन करना है वो चला जाएगा। देखिए दो तीन चीज़ें मैं क्लैरिटी दे देता हूँ मैं। इनफैक्ट मैं जो भी डिस्कशन कर रहा हूँ एनसीईआरटी सेंट्रिक कर रहा हूँ, और एनसीईआरटी में कुछ कुछ चीज़ें आगे पीछे करके दी है तो उसके भी डिस्कशन कर रहा हूँ सर, ठीक है, और कुछ कुछ चीज़ें नहीं दी है उसको भी कवर कर रहा हूँ। आप में से बहुत सारे बच्चों को ऐसा लग रहा है कि भाई सर हम लोग क्या कह रहे हैं कि कुछ कुछ टॉपिक को मिस आउट कर रहे हैं या कोई टॉपिक आपने ब्रीफली करा दिए उतने डिटेल में नहीं गए। तो जितना एनसीईआरटी के सापेक्ष में है ना, विथ रिस्पेक्ट टू एनसीईआरटी, मैं उसको ध्यान में लेके करवा रहा हूँ सर, ठीक है, क्योंकि ये फाउंडेशन कोर्सेज है and this foundation courses are suppose to be. अगर आपको अप्लाइड पढ़ना है, मतलब आपको सुपर से भी ऊपर वाला लेना है, तो आप हमारे साथ जुड़िए प्लस के ऊपर। I bet you will find absolute content on the plus platform sir, है ना, क्योंकि उसमें क्या है कि मैं मेरे हिसाब से कोर्सेज भी डिज़ाइन करता हूँ, I take my time and you can take the feedback. आप प्रोफाइल पे जाइएगा मेरी अनअकैडमी के एप्लीकेशन डाउनलोड करके, इवन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल आपको दी गई है, उसके ऊपर क्लिक करेगा and you see what students actually like no like about my history classes. चलिए सर, ठीक है ना, तो let me come back to this point. तो मैं आपको क्या बता रहा था, ये महाजनपद है, ये महाजनपद 16 बने। ये 16 महाजनपद को इनफैक्ट उस टाइम के अंदर पॉलिटिकली भी स्ट्रांग हुआ, इकोनॉमिकली स्ट्रांग हुआ, और हमने देखा कि रिलीजन भी उसको सपोर्ट कर रहा था। कैसे रिलीजन सपोर्ट कर रहा था? तो पिछले क्लास के अंदर मैं जब शनिवार को पढ़ा रहा था तो मैंने गलती से धर्म सूत्र की जगह धर्मशास्त्र लिख दिया था सर, ठीक है। तो एक बच्चे ने कमेंट के अंदर लिखा कि सर आप धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र को कंफ्यूज कर गए। एक्चुअली क्या हुआ कि स्लिप ऑफ टंग हो गई थी, पढ़ाते पढ़ाते कभी कभी फ्लो में आगे पीछे हो जाता है, बट I appreciate कि आपने उसको ध्यान में रखा सर, ठीक है ना। तो धर्म के अंदर आपको एक किताब दिखेगी धर्मसूत्रम।
ये जो धर्म सूत्र है ये लेटर वैदिक लिटरेचर का आउटकम है सर, ठीक है ना। तो आपकी बहुत सारी वैदिक एज के अंदर सूत्र लिखे गए थे, there were multiple books that were compiled in the later Vedic period sir, ठीक है। तो उनमें धर्म सूत्र लिखी गई थी। ये धर्म सूत्र ने उस टाइम पे ये महाजनपद के फॉर्मेशन को ज्यादा तवज्जो दी। क्यों दी? क्योंकि पॉलिटिकल कंडीशंस के अंदर उसने बताया कि राजा का कार्य क्या होना चाहिए सर, ठीक है। और राजा के कार्य के अंदर क्षत्रिय वर्ण जो था उसको बताया कि what they are suppose to do, they are suppose to be the protector of the people and the protector of the society sir, ठीक है। तो इस तरह से हमको देखने को मिल रहा है कि ये 16 महाजनपदों का निर्माण हुआ। ये 16 महाजनपद में से इवेंचुअली फिर आपका magadh नाम का जो महाजनपद है वो अपना एम्पायर बनाएगा sir. Getting my point, picture clear हुआ? तो आपको अब तक की कहानी समझ में आ गई कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है सर, ठीक है। तो पिछले क्लास को अगर आप याद करो तो मैंने आपको बताया था कि ये 16 महाजनपद जो थे उसमें से 4 महाजनपद ऐसे होंगे सर, है ना। ये 16 महाजनपद थे उसमें से 4 महाजनपद ऐसे थे जो अल्टीमेटली इनफैक्ट एम्पायर बिल्डिंग के लिए फाइट करेंगे सर, है ना। They will be fighting for the empire creation. एक अवंती करके महाजनपद आपको दिखेगा, एक आपको वत्स करके महाजनपद दिखेगा, एक आपको magadh दिखेगा और एक आपको कौशाल दिखेगा। दिख रहा है आपको सर? ठीक है। ये चारों के चारों महाजनपद थे, eventually they will be fighting among themselves जो कंट्रोल करने के लिए। और भी छोटे महाजनपद थे, बट इन सब कंडीशंस में फिर magadh एकमात्र ऐसा स्टेट बन के आया जिसका एम्पायर फॉर्मेशन में बहुत बड़ा रोल प्ले होता है सर, ठीक है। तो आज हम लोग क्या करेंगे, what will be doing, will be seeing the empire formation of Magadh, और मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि magadh के फॉर्मेशन में कौन से कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे, है ना। So which factors were actually responsible behind the formation of Magadh and empire and why Magadh was able to establish itself in in this condition sir, ठीक है। तो मैंने आपको ये 16 महाजनपद की जो कहानी है वो ऑलरेडी पढ़ा दी है कि किस तरह से डेवलपमेंट हो रहा है, कितने सारे महाजनपद बन रहे हैं, इनके बीच में लड़ाई हो रही है, इनकी पॉलिटिकल कंडीशंस क्या हुआ करती थी, ओलिगार्कीज हुआ करती थी, कहीं पे आपको राजाशाही दिख जाती है सर, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि किस तरह से संस्कृत लिटरेचर के अंतर्गत खास करके धर्मसूत्र जो है, धर्मशास्त्र बोल दिया था गलती से, my bad, I accept and I rectify what I have spoken for, है ना। तो आप अगर सैटरडे का क्लास देखोगे, मैंने गलती से यहाँ पे धर्मशास्त्र बोल दिया था पढ़ाते समय सर, ठीक है। कहने का मतलब धर्मसूत्र ही था। खैर चलिए सर, ठीक है ना। तो धर्मसूत्र के अंदर लिखा गया है कि राजा का क्या कार्य है, और इवेंचुअली हमको पता चल रहा है कि इकोनॉमिक कंडीशंस आगे एक्सप्लोर हो रही है, और इन सब कंडीशंस में राजाओं के बीच में लड़ाई हुई, बड़े बड़े एम्पायर बने, एडमिनिस्ट्रेशन बनने की शुरुआत हुई, और वहां से क्या हो गया, magadh का निर्माण हुआ। तो ये चैप्टर के अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चले जाते हैं, और एनसीईआरटी के अंदर बहुत इंटरेस्टिंगली पॉइंट लिखा गया है, the first among the 16, ये 16 में से एक राज्य बना, वो कौन सा बनता है, magadh. और magadh बेसिकली कहाँ पे बनता है, राजगीर के अंदर सर, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि ये 16 महाजनपद थे, ये 16 महाजनपद के अंतर्गत चार राज्य काफ़ी बलवान थे, काफ़ी मजबूत थे सर, ठीक है। और इन सब के बीच में कंटिन्यूसली कन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिलेगी। ये कन्फ्लिक्ट का फाइनल कंक्लूजन या एंड तब आता है जब फाइनली magadh के अंदर से जो राजा थे वो इवेंचुअली इसको टेक ओवर कर देंगे और बाकी सारे किंगडम्स को डिफीट कर देंगे सर, ठीक है। डिफीट करने के साथ साथ उनका एनेक्सेशन भी कर देंगे सर। गेटिंग my point हो गया ना? So what do we see over here, हमको पता चल रहा है कि मगधन स्टेट के अंदर, मगधन किंगडम के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें बदल के उभर के आ रही है और इसी का ही परिणाम हमको यहाँ पे पॉइंट बाय पॉइंट देखने को मिल रहा है सर, ठीक है। अब आगे चलते हैं, let's proceed further and let's see कि क्या हो रहा है सर, ठीक है। तो आप समझने की कोशिश करिए, एनसीईआरटी के अंदर ये जो आपका पॉइंट है, ये पॉइंट को यहाँ से हम लोग देखने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ हम लोग जब टाइमलाइन के हिसाब से देखेंगे, when will be seeing the timeline perspective sir, ठीक है, तो टाइमलाइन पर्सपेक्टिव के अंदर जो सेकंड पॉइंट है हम लोग यहाँ पे चले जाते हैं, the rulers of Magadh consolidated the power sir, ठीक है। अब हम लोग यहाँ चले जाते हैं कि भाई magadh के अंदर किस तरह से रूलर्स ने कंसोलिडेट किए। तो 200 साल तक आपके ये जो महाजनपद थे, उन उनके अंदर छोटे मोटे पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुए। ये महाजनपदों के अंतर्गत और भी कल्चरल चेंजेस आ रहे थे। इनके अंदर हम लोग को देखने को मिल रहा है कि multiple things are also getting evolve and finally Magadh जो स्टेट है वो magadh स्टेट का फॉर्मेशन हो रहा है सर, ठीक है ना। तो ये क्या कहानी है magadh की, उसके ऊपर चलते हैं। Let me come back to this point sir, ठीक है। एनसीईआरटी क्या कहता है, between the sixth and the fourth century BC, Magadh in the present day Bihar became the most powerful Mahajanapada sir, ठीक है ना। याद रखिएगा कि छठी से लेकर चौथी शताब्दी के बीच में magadh सबसे महाजनपद के रूप में उभर के आ गया सर। पहला पॉइंट तो आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए कि what is the significance of the state of Magadh sir, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ क्या बोला गया है, modern historians explain this development in a variety of ways. Magadh was a region where agriculture was really productive. अब आप देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, आपको क्वेश्चन पूछेगा, ये क्वेश्चन लिखिए, ठीक है ना, कि in spite of having 16 Mahajanapadas, in spite in spite of existence, in spite of 16 Mahajanapadas, in spite of 16 Mahajanapada coming into existence, why Magadh was able to was able to secure its, I would say, empire, or Magadh was able to consolidate its empire, sir, consolidate its power, sir. हम लोग क्या लिखेंगे, why Magadh was able to consolidate the power Discuss giving reasons, discuss giving reason sir, ठीक है ना। तो ये प्रश्न हो गया, this is the question that has been asked to you. आपको पूछा गया है कि भाई यहाँ 16 महाजनपद एग्जिस्टेंस में है सिक्स सेंचुरी बीसी में, अगर यहाँ पे ऐड करना है तो हम लोग लिख सकते हैं सिक्स सेंचुरी बीसी के अंदर ये कंडीशन क्रिएट हुई थी कि in spite of 16 Mahajanapadas coming into existence in the six century BC, why Magadh was able to consolidate the power, discuss giving reasons, है ना। ऐसा magadh के पास ऐसा तो क्या था, कोई जादुई खिलौना था, या magadh के पास कोई अलाउद्दीन का चिराग हुआ करता था, या magadh की ऐसी कोई सिचुएशन थी जहां magadh को बहुत सारी मदद मिल पाती है सर, ठीक है। तो कहानी क्या चलती है कि magadh की पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस आप देखिए। अब हमेशा आपको थोड़ा बहुत बैकग्राउंड के अंदर लेके जाने की कोशिश करूंगा कि यहाँ मैपिंग से ही आपको पिक्चर क्लियर होगा कि भाई magadh के अंदर क्या कंडीशन रहती है सर, ठीक है। पहली कंडीशन आप देखोगे तो magadh की ज्योग्राफी सर, और ज्योग्राफी प्लस पॉलिटी इकट्ठी होती है ना सर, तो वहां आज की तारीख में आईआर के अंदर एक शब्द यूज होता है जिसे हम लोग कहते हैं जियोपॉलिटिक्स सर, भू राजकीय परिस्थिति सर, ठीक है। क्योंकि जहां पे भूगोल भी है और पॉलिटिकल कंडीशंस भी हैं। आपको history के अंदर एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पूछा जाता है जिसे हम लोग कहते हैं the impact of geography on history, कि भाई इतिहास के ऊपर भूगोल की क्या असर पड़ा है, what has been the overall impact. दूसरा प्रश्न कभी-कभी आपको हाईलाइट करके पूछा भी जाता है कि किस तरह से पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस उभर के आती है over a period of time जब हम लोग हिस्टोरिकल डेवलपमेंट्स को देखते हैं सर, ठीक है। तो उन सब पॉइंट्स के साथ हम लोग डिस्कस करेंगे कि भाई ये जियोपॉलिटिकल कंडीशन magadh को कैसे हेल्प करती है। जैसे आज का अमेरिका देख लीजिए सर, ठीक है। अमेरिका क्यों सुपर पावर है आज की तारीख में? You try to understand why America is super power in the present day. America super power है उसके पीछे की उसकी ज्योग्राफिकल कंडीशन है, है कि नहीं है? आप ही मुझे बताइए कि don't you think that America was is actually getting help by the geographical condition? क्योंकि अमेरिका की कंडीशन ऐसी है जहां ज्योग्राफिकली एक तो आइसोलेटेड है, उसके ऊपर विदेशी आक्रमण बहुत कम हो रहे हैं। दूसरा क्या है कि अमेरिका के पास रिसोर्सेज भी काफ़ी अच्छे हैं। अब सिक्स सेंचुरी बीसी के अंतर्गत आप समझने की कोशिश करें कि भारत में बहुत सारे किंगडम्स उभर के आए थे, अर्ली स्टेट्स कहते हैं, ये इसी को भी महाजनपद के रूप में पहचानते हैं। अब उसमें आप magadh की लोकेशन देखने की कोशिश करिए कि ये जो 16 महाजनपद थे, ये 16 में से पहले 4 हो गए और 4 में से इवेंचुअली क्या बन जाता है, एक बनता है सर, ठीक है, गेटिंग my point, है ना। तो पहले जो अर्ली स्टेट्स हुआ करते थे, when we see the early states in India, what do we see over here? हमको पता चल रहा है कि पहले 16 थे, 16 में से फिर 4 बने और 4 में से सिर्फ एक ही बचता है सर, गेटिंग my point. अब इन सब कंडीशंस में magadh की ज्योग्राफी उसको बहुत हेल्प करती है। ज्योग्राफी के अंतर्गत जियोपॉलिटिकल कंडीशंस हम लोग बात करेंगे और जियोपॉलिटिकल कंडीशंस के अंतर्गत कोई भी राज्य को चलाने के लिए आपको क्या चाहिए, सबसे बड़ा रेवेन्यू चाहिए सर, चाहिए कि नहीं चाहिए? If you want to have a good strong political condition you need money for that, आपको उसके लिए पैसा चाहिए सर।
आपको उसके लिए इकोनॉमिक कंडीशन चाहिए। आपको उस टाइम के अंदर क्या चाहिए सर? रेवेन्यू अच्छी होनी चाहिए। अगर रेवेन्यू नहीं है राज्य के पास तो शासन नहीं चल पाएगा सर, है ना। magadh की कंडीशंस को आप समझने की कोशिश करिए कि magadh की लोकेशन कहाँ पे है सर, ठीक है। If you see the condition of Magadha, तो हमको यहाँ क्लियर कट देखने को मिल रहा है कि Magadh is located on the confluence of two rivers, दिख रहा है आपको यहाँ पे सर, ठीक है। तो आपके यहाँ पे एक होमवर्क छोड़ के जा रहा हूँ, एक नदी यहाँ से यूं जा रही है सर, ठीक है, बीच में आप देखोगे, जस्ट अ सेकंड सर, है ना, मैं आप, आपको मार्क करके बता देता हूँ सर, ठीक है, so that it becomes easy for you. यहाँ पे आप देखोगे तो magadh की लोकेशंस दिखेगी आपको। चलिए, तो आपको ये नदी की, ये दोनों की दोनों नदियाँ हैं सर, ठीक है। अब जब हम लोग magadh को देखते हैं, when we try to see the Magadh state, तो हमको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ दो रिवर्स है, रिवर्स की कंडीशन काफ़ी अच्छी है, और जब आपके पास रिवर की कंडीशन अच्छी है तो आपके पास वाटर है, और जहाँ पानी होता है वहाँ क्या होना चाहिए सर, एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट होगा, होगा कि नहीं होगा सर, ठीक है। तो magadh में सबसे बड़ा फ़ायदा क्या था, वाटर की अवेलेबिलिटी का कोई प्रॉब्लम नहीं था, और जब वाटर की अवेलेबिलिटी का प्रॉब्लम नहीं होता तो एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट भी होगा, होगा कि नहीं होगा सर, ठीक है। तो इन सब कंडीशंस के अंदर पहला पॉइंट तो हमको देखने को मिल रहा है कि खेती का विकास काफ़ी अच्छा हुआ magadh के अंदर सर। एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट क्यों अच्छा हुआ, क्योंकि वाटर की अवेलेबिलिटी थी। वाटर की अवेलेबिलिटी अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे पेरेनियल रिवर्स दिखती है। जैसे कि आप देखोगे तो गंगा नदी आपको बहुत ही हेल्प कर रही है in the I would say overall water availability when it comes to the irrigation side sir, है ना। आपको जो सिंचाई के लिए पानी चाहिए वो तो यहाँ से नदी से ही मिल रहा है सर। तो 600 बीसी में आप बाकी सारे स्टेट्स के साथ कंपेयर करिए, you try to compare with other states, तो बाकी सारे स्टेट्स के साथ आप कंपेयर करोगे तो क्या देखने को मिल रहा है सर, है ना, what do we सी। बाकी सारे राज्यों के साथ कंपेयर करने की कोशिश करिए तो ऊपर Mahajanapada छोटे छोटे हुआ करते थे, खास करके शिवालिक के अंदर, जैसे मल्ल है, व्रजी है, यहाँ देखोगे तो आपको कुरु पंचाल दिख जाएंगे। तो comparatively to Magadh they are on the other sides. Other का मतलब है कि थोड़ा ऊपर की साइड में है, कुछ कुछ फुट हिल्स ऑफ हिमालयस के ऊपर है। हिमालयस मतलब जो हिमालय माउंटेन है, शिवालिक माउंटेन, उसके पैरों के नीचे है, मतलब उसके बेसिकली आप देखोगे तो डाउन साइड के ऊपर है। वहां पे ज्योग्राफिकल आपको प्लेन्स नहीं मिलते हैं। प्लेन्स मिलने का मतलब यह है कि आपको नदी चाहिए और नदी भी ऐसे विस्तार के अंदर पानी मिलनी चाहिए जहां पे थोड़ा लार्ज अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड होना चाहिए सर, ठीक है। magadh के पास एक कंडीशन हमको ये भी मिलती है कि large plains were available. Large plain समझ में आता है सर, बड़े बड़े ज़मीन के टुकड़े हम लोग कह सकते हैं सर, है ना। गेंजिस प्लेन आप ज्योग्राफी के अंदर देखोगे ना तो इंडिया को पांच फिजियोग्राफिक डिवीजन के अंदर डिवाइड किया गया है। If you study in geography तो आपको बोला जाएगा कि भाई Indian subcontinent has been divided into five physiographic area sir, ठीक है। ये जो फाइव फिजियोग्राफिक डिविजन्स किए गए उसमें माउंटेन्स भी आता है, उसमें पेनिनसुला भी आता है, उसमें प्लेटू भी आते हैं, उसमें डेजर्ट के रीजन भी आते हैं और आपको गंगा के प्लेन आते हैं।
ये जो गंगा का प्लेन वाला विस्तार है, जहाँ से पानी बहुत ही अखूट मात्रा में ऊपर से बहता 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 नीचे की तरफ आ रहा था, magadh को अच्छी खासी प्लेन्स की अवेलेबिलिटी थी, क्योंकि आजू बाजू में कोई बड़े पहाड़ी नहीं थे, थे तो छोटे छोटे पहाड़ी थे सर, ठीक है। अभी मैं पढ़ाता हूँ आपको ज्योग्राफी उसको कैसे हेल्प करती है। पानी की अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी है तो एग्रीकल्चर अच्छा हो रहा है, और गंगा के अंदर पानी आपको कभी कम नहीं होगा। आज की तारीख में भी गंगा मैया हम लोग को और पूरे नॉर्थ इंडिया के चार पांच राज्यों को सर्वाइव कराती है, उसको जिंदा रखती है सर, ठीक है। पानी नहीं होती तो इकोनॉमी नहीं होती, सोसाइटी फ्लरिश नहीं करती, सब कुछ खत्म हो गया होता। आपको भी पता है कि जल के बिना जीवन अधूरा है सर, ठीक है। magadh की कंडीशंस भी हमको यहाँ पे ये देखने को मिल रही है। एग्रीकल्चर का काफ़ी सारा अच्छा स्कोप हो रहा है। अब प्राचीन भारत के अंदर आप पकड़ने की कोशिश करिए, the source of revenue for the king in the ancient India was what? That was agriculture, है ना। तो सबसे बड़ा जो सोर्स है वो सोर्स कौन सा था सर एंशिएंट इंडिया के अंदर? इवन मैं तो कहूँगा मॉडर्न पीरियड तक सबसे बड़ा सोर्स कौन सा था? जब ब्रिटिश भारत में आए तो उन्होंने किसके ऊपर से सबसे ज़्यादा पैसा कमाया? खेती के ऊपर से। इंडिया के किसानों को कहा कि आपको हमारे लिए क्रॉप उगाना पड़ेगा। इंडिगो क्रॉप के बारे में आपने नाम सुना होगा, तो वो इसी के कारण आपका डेवलपमेंट हुआ है सर, ठीक है। Everywhere we see the source will be agriculture. हर जगह के ऊपर हमको एग्रीकल्चर सोर्स देखने को मिलता है। ये जो एग्रीकल्चर सोर्स हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं उसमें भी आपको यही कंडीशन दिख रही है magadh के अंदर भी। magadh में खेती अच्छी हो रही है, राज्य के लिए पैसा आ रहा है, राज्य के लिए पैसा आ रहा है तो ओवरऑल अगर आप कंडीशंस के अंदर देखोगे तो आपका स्टेट स्ट्रांग होगा कि नहीं होगा। क्योंकि कौटिल्य ने जब यहाँ पे इनफैक्ट डेवलपमेंट हुआ मौर्यन एम्पायर का, और जब कौटिल्य ने uh, किताब लिखी सर अर्थशास्त्र, उसमें एक स्लोगन दिया कोश मूलो दंड। आप देखोगे तो ही focused on the revenue aspect of the state कि, और ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का आज की तारीख में भी स्लोगन है कोश मूलो दंड। अगर आप समझने की कोशिश करो तो that is still the slogan of the income tax department of the present day government sir, ठीक है। That that was borrowed from the Arthashastra sir, ठीक है। magadh के पास रेवेन्यू काफ़ी अच्छी आ रही है। रेवेन्यू क्यों अच्छी आ रही है? क्योंकि ये विस्तार के अंदर फर्टिलिटी का कोई प्रॉब्लम नहीं है। एग्रीकल्चर कंडीशन अच्छी होती है तो आपका डेवलपमेंट होता है। इनफैक्ट है ना, मैं आपको बता देता हूँ, दुनिया में जितने भी पुराने साम्राज्य बने हैं, इवन मॉडर्न पीरियड के अंदर भी आप देखोगे इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, बट इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए जो रॉ मटेरियल चाहिए वो कहाँ से मिलेगा? खेती से मिलेगा। इंग्लैंड में इंडस्ट्रियलाइजेशन की शुरुआत हुई, in England the industrialisation took place in the eighteen century. Industrialisation जब इंग्लैंड में शुरू हुआ तो कौन से मटेरियल से शुरू होता है? टेक्सटाइल में। टेक्सटाइल के लिए आपको क्या चाहिए? कपड़ा। कपड़ा कहाँ से बनता था? कॉटन। कॉटन कहाँ से बनता है? खेती में से। तो घुमा फिरा के एग्रीकल्चर अच्छा होगा, प्रोडक्शन अच्छा होगा तो ऑटोमेटिकली डेवलपमेंट होगा। magadh के पास क्या था? यहाँ पे एग्रीकल्चर की कोई प्रॉब्लम नहीं थी। उसके सामने बाकी सारे स्टेट्स को कंपेयर करिए, खास करके ये जो हिमालयन स्टेट्स है, जो छोटे महाजनपद थे, वहाँ प्रॉब्लम क्या था? What was the problem in the states? Here in the states of the Himalayas we find no plain area was available. Because of the geographical terrain, the empire expansion could not took place. Because of the geographical conditions, uh, the large scale political development could not took place. In fact प्राचीन भारत में आप मुझे बताइए कि कितने विस्तारों के अंदर एम्पायर एक्सपांशन हुआ है। जितने भी बड़े साम्राज्य बने वो कहाँ से बनते हैं? यमुना और गंगा की प्लेन से बनते हैं, या तुंगभद्र रायचूर दोआब से बनते हैं, या गोदावरी से बनेंगे, या यहाँ साबरमती से बनेंगे, या नर्मदा से बनेंगे। आप उठा के देख लोगे भारत का इतिहास सर, जितने भी एम्पायर बिल्डिंग के कंक्वेस्ट हुए हैं एंशिएंट और मिडिवल एरा में, वो गंगा यमुना प्लेन से हुए। उनका पावर सेंटर वही हुआ करता था। प्राचीन भारत के अंदर magadh एक बहुत बड़ा पावर सेंटर के रूप में उभर के आया और वो रहता है करीबन सेवन सेंचुरी सीई तक, सातवीं शताब्दी तक magadh का अपना महत्व रहेगा पाटलिपुत्र का। उसके बाद the power centre shifted to Kannauj. जब हर्षवर्धन पावर के ऊपर आया 700 के आसपास का पीरियड, मतलब 650 के पीरियड, 647 में हर्षवर्धन का मृत्यु हुआ और उसके बाद कन्नौज के लिए फिर लड़ाई होती है जहाँ पे ट्राई पार्टी स्ट्रगल चलेगी, Rashtrakuta, Pala dynasty and the Gurjara Pratihara will be fighting. तो ये जो परिस्थिति का सर्जन हुआ है, all this political development that has emerge, वो क्या दर्शा रहा है कि always the empire building take place in area और the power centre will be lying in area where you have good scope of revenue. Agriculture being the primary sector and at was that was the only sector <laughs> जब उस टाइम पे, आज तो सर्विसेज सेक्टर डेवलप हो गया है, आज मैं और आप, आप एक दूसरे के साथ जुड़े हुए because of the service sector, right? क्योंकि सर्विस सेक्टर में हम दोनों की कनेक्टिविटी है ना, ये पूरी ऑनलाइन जो पूरी की पूरी एक इंडस्ट्री है उसी के माध्यम से मैं आपके साथ जुड़ रहा हूँ सर्विसेज के अंतर्गत। और इकोनॉमी के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आप मेरे क्लाइंट हो और मैं आपको सर्विस दे रहा हूँ सर, ठीक है, है ना। ये तो यूट्यूब के माध्यम से जुड़ रहे हैं, बट मेरे प्लस के स्टूडेंट्स हैं उनको तो मैं कहता हूँ कि आप तो हमारे क्लाइंट हो, है ना, तो you are paying me for the services, या you are paying the company, company pays me, so eventually एक पूरी इकोनॉमिक साइकिल चलती है। तो आज तो क्या सर्विस सेक्टर का डेवलपमेंट हो गया जहाँ स्टेट को रेवेन्यू काफ़ी अच्छी आ रही है। आज की तारीख में इंडिया की जीडीपी के अंदर आप पकड़ने की कोशिश करिए कि सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो कौन देता है, एग्रीकल्चर देता है, मैन्युफैक्चरिंग देता है कि सर्विस सेक्टर देता है? तो बट ऑब्वियस है सर्विस सेक्टर है। तब के magadh के अंदर आप कंपेयर करिए तो उस टाइम पे सर्विसेज का डेवलपमेंट हो रहा था, लॉजिस्टिक्स और वो सब हो रहा था, पर ऑनलाइन ऑनलाइन का तो ज़माना था नहीं। मैन्युफैक्चरिंग ठीक ठाक डेवलप हो रही थी, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग में भी जो चीज़ें आपको प्राइमरी रॉ मटेरियल के रूप में चाहिए वो तो पहले मिलनी होगी। रॉ मटेरियल तभी बनेगा जब खेती अच्छी होगी, और खेती तभी डेवलप हो पाएगी जब क्या होगा, एग्रीकल्चर होगा, और एग्रीकल्चर के अंतर्गत वाटर अवेलेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। अब आप देखिए पूरी की पूरी साइकिल को, हम देख रहे हैं magadh की साइकिल, और magadh की साइकिल के अंदर क्या दिख रहा है भाई, एक नंबर यहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी है, पेरेनियल वाटर सिस्टम्स। दुनिया के इतिहास में आपको बड़ी बड़ी जगह दिख जाएगी जहाँ पानी खत्म हो गया तो उनका जीवन खत्म हो गया। हमने हड़प्पन्स के अंदर देखा डिक्लाइन थियरी में, याद करिए the decline of the Harappans. हमने एक थियरी उसके अंदर आपको बताई भी थी कि there might be a possibility कि ड्रॉट की कंडीशंस क्रिएट हो गई है। याद करिए पिछले क्लास को कि in the Harappan decline I had actually discuss the drought conditions that emerged, कि भाई यहाँ एक ऐसी कंडीशन हुई होगी जहाँ बहुत बड़ा अकाल पड़ गया होगा और ये अकाल के कारण ये लोग डूब गए होंगे। तो ऐसे तो बहुत सारे फैक्टर्स उभर के आ सकते हैं, there can be multiple factors that can emerge, और ये सबके सब फैक्टर्स यहाँ पे आपको magadh के अंदर दिखेंगे सर। गेटिंग my point? तो क्या हो रहा है here in the case of Magadh, water availability is good, geographical condition is supporting that, and Magadh के अंदर इनफैक्ट पानी की अवेलेबिलिटी, उसके साथ आप बाकी सारे स्टेट्स में देखोगे तो कहीं ना कहीं वाटर की एक अवेलेबिलिटी का प्रश्न है। दूसरा, प्लेन एरिया नहीं मिल रहा है। Large plains are also necessary to have more and more of agriculture sir, ठीक है। लार्ज प्लेन्स का मतलब है कि आप ऐसे प्लेन एरिया को डेवलप करिए जहाँ पे आपको बड़ी सी सिंचाई में आपका डेवलपमेंट हो सर, ठीक है। तो magadh में ये कोई दिक्कत नहीं थी। अब उसके सामने आप यहाँ देख लीजिए, you try to see here in this region, इसका ज्योग्राफिकल टेरेन देखने की कोशिश करिए तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, पानी की अवेलेबिलिटी है but there is no plain area which is actually found sir, ठीक है। इवन इंडस वैली सिविलाइजेशन भी डेवलपमेंट कहाँ हुई, नीचे की साइड में, lower side of Indus, Punjab के नीचे की साइड में डेवलपमेंट हो रहा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ही प्लेन एरिया मिलेंगे ना। पंजाब के ऊपर आप चले जाओगे तो पहाड़ी विस्तार आ जाएगा सर, समझ में आया कि नहीं आया? तो घुमा फिरा के आपको देखने को मिलेगा प्लेन एरिया बहुत ज़रूरी है। magadh के पास प्लेन एरिया था कंपेयर टू अदर महाजनपदास। पहला पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? एनसीईआरटी के अंदर पहले पॉइंट के अंदर बहुत क्लियर कट लिखा है कि भाई magadh का फैक्टर ऑफ डेवलपमेंट को अगर आप समझने की कोशिश करिए तो आपको बहुत इंटरेस्टिंगली पॉइंट यहाँ पे बोला गया है कि यार ये कंडीशंस हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, where agriculture was quite productive. दिख रहा है आपको सर? ठीक है। So we find the very important aspect कि the Magadhan state had a great source of revenue, and the source of revenue was, was for agriculture, and when agriculture was very much productive, they could produce more and more things. अब आप देखिए कि एग्रीकल्चर प्रोडक्टिव रहा, एग्रीकल्चर के अंदर डाइवर्सिफिकेशन हो रहा है, एक से ज्यादा क्रॉप उगा रहे हो सर, ठीक है। You try to understand what this guys are doing, what the people of Magadh are doing. Actually they are trying to diversify. Diversification का मतलब ये है कि अब एक से ज़्यादा क्रॉप उगाने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग, और जब एक से ज़्यादा क्रॉप उगाने की कोशिश कर रहे हो तो कुछ कुछ क्रॉप्स फूड क्रॉप के रूप में डेवलप हुए, कुछ कुछ क्रॉप्स आप देखोगे तो क्या डेवलप हो रहे हैं, कैश क्रॉप्स के रूप में सर, ठीक है। तो magadh के अंदर आपको क्या देखने को मिला है, फूड क्रॉप्स का भी प्रोडक्शन हो रहा है, कैश क्रॉप्स का भी प्रोडक्शन हो रहा है। फूड क्रॉप्स खाने के लिए हो रहा है sir, getting my point और नॉट। और कैश क्रॉप्स की तो कहानी आपको पता ही है कि क्या होती है।
उसके लिए आप ट्रेड एंड कॉमर्स करते हो सर, ठीक है। तो magadh में एक तो ट्रेड एंड कॉमर्स बढ़ा इसके कारण, और काफ़ी सारा आपको फायदा मिल जाएगा सर, गेटिंग my point, है ना। दूसरा, magadh का डेवलपमेंट हुआ, उसमें magadh के राजाओं के पास हथियार काफ़ी अच्छे थे, और ये हथियार आपको देखने को मिलेंगे, वो मिलेंगे नेचुरली माइंस के अंदर से, क्योंकि magadh के शासकों ने लड़ाई की थी। अब जैसे देखोगे तो magadh और अवंती के बीच में संघर्ष हुआ है, अवंती और वत्स के बीच में संघर्ष हुआ है, कोशाल और magadh के बीच में तो थ्रू आउट संघर्ष दिखेगा जब तक प्रसन्नजीत जिंदा रहेगा। कोशाल वंश का राजा था प्रसन्नजीत, और magadh में आपको हरियंक डायनेस्टी दिखेगी जहाँ पे बिंबिसार, अजातशत्रु जैसे शासक दिख जाएंगे। तो ये दोनों के दोनों जब शासक रूल कर रहे थे magadh के ऊपर, और फिर उसके बाद उदयन आया, तब तक आते आते हमको पता चल रहा है कि इनकी कंटिन्यूसली बैटल्स चल रही है। अब उसमें magadh क्यों भारी पड़ रहा है? क्योंकि magadh के पास रिसोर्सेज काफ़ी अच्छे थे। ये रिसोर्सेज के अंतर्गत अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको यहाँ पे दिखेंगे आयरन टूल्स या आयरन माइंस दिखेंगे। अब magadh कहाँ पे है? बिहार के अंदर। बिहार और ये पूरा का पूरा रीजन आप पकड़ के चलिए, यहाँ पे झारखंड भी आया, आया है कि नहीं आया है सर? ठीक है। And you try to see कि बिहार झारखंड तो पहले एक था ना, in the year 2000 eventually it was bifurcated, क्योंकि वहाँ के लोगों का मानना था कि हमको जिस हिसाब से डेवलपमेंट मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाया, और Bihar was a huge state to govern. Even आज की तारीख में भी उसको चलाना काफ़ी भारी पड़ जाता है सर। तो डिसाइड किया गया कि नहीं चलो उसको बाइफर्केट कर देते हैं। बिहार वाला जो रीजन है आज का, जो झारखंड वाला रीजन है, वहाँ पे रिसोर्सेज कितने अवेलेबल हैं, तो यहाँ पे इमीडिएटली जो शासक थे उनको काफ़ी सारे रिसोर्सेज मिले। इनफैक्ट यहाँ से लेके ये जो सेंट्रल इंडिया वाला जो रीजन है वहाँ पे भी रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी है। तो magadh के जो शासक थे वो उनको बहुत स्मार्ट थे, they knew that कि without the weapons they won't be able to expand the empire. तो magadh में है ना पॉलिटिकल डायनेस्टी में चार डायनेस्टीज आपको दिखेंगी। एक डायनेस्टी दिखती है Haryanka dynasty sir, getting my point है ना। Let me write the name, तो आपको मगधन रूलर्स की या मगधन डायनेस्टीज के बारे में थोड़ा बहुत पता चलेगा। तो we find the political dynasties that rule the Magadh, they were quite enterprising, आपको ये शब्द दिखेगा सर, ठीक है। तो जो magadh के ऊपर रूल करने वाली चार डायनेस्टीज या पहले तीन डायनेस्टीज थी जब Mahajanapada था, उसमें एक थी आपकी Haryanka dynasty sir. Haryanka dynasty six century से लेके पकड़ के चलिए कि वो फिफ्थ सेंचुरी के ट्रांजिशन तक रूल करती है। उसके बाद आपको दूसरी डायनेस्टी दिखेगी शिशुनाग डायनेस्टी सर। शिशुनाग करके राजा हुआ करते थे, वो पावर के ऊपर आते। और उसके बाद तीसरी डायनेस्टी आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको दिखेगी नंद वंश सर, है ना, नंदा डायनेस्टी। और नंद के बाद चौथे आते हैं मौर्यस। मौर्यस तक आते आते क्या हो रहा है कि magadh में साम्राज्य बिल्डिंग हो गया पूरी तरह से।
जो इनफैक्ट पुराने तीन शासक थे उसमें हरियक डायनेस्टी, शिशुनाग और नंद वंश के अंदर इन तीनों के समय पे महाजनपद का एक्सपांशन हो रहा था। महाजनपद का एक्सपांशन का मतलब है कि इनके द्वारा फाउंडेशन रखा गया था, कंसोलिडेशन का काम किया गया था। और ये कंसोलिडेशन में जो हरियक डायनेस्टी थी इसमें तीन राजा दिखेंगे सर, ठीक है। एक का नाम था बिंबिसार। क्या नाम था? बिंबिसार। मैं नाम लिखा रहा हूँ क्योंकि आपको आइडिया रहेगा। बिंबिसार के बाद दूसरा आपको मिलेगा अजातशत्रु। हाँ, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको ठगा नहीं सर, खतरनाक राजा था। बिंबिसार को मार के पावर के ऊपर आया, अपने फादर साहब को मार के आया। आप किताब में देखोगे ना तो बोला जाता है कि magadh के अंदर जो रूलर्स थे ना, the rulers were quite enterprising, ये शब्द यूज किया गया बहुत सारी किताबों के अंदर। तो एक बार मैं क्लास में कहीं पे पढ़ा रहा था, यहाँ प्लस के क्लास के अंदर, तो एक स्टूडेंट ने मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर लिखा कि sir what do you mean by the term enterprising rulers, कि सर ये एंटरप्राइजिंग रूलर्स आपने बताया कि magadh के अंदर जो राजा थे वो बहुत एंटरप्राइजिंग थे, तो ऐसे कैसे एंटरप्राइजिंग थे? तो मैंने उसको एग्जाम्पल दिया, मैंने कहा कि जो राजा अपने फादर का इनफैक्ट कत्ल करके या अपने फादर को हटा के पावर के ऊपर आता है, वो कितना खूंखार राजा हुआ होगा। A person who is coming to power actually after removing your your own father, अपना खुद का खून है, मतलब जिसने आपको जन्म दिया है, आप उसको हटा के पावर के ऊपर आ रहे हो, तो उससे बड़ा एंटरप्राइजिंग, इतनी बड़ी तूफानी चीज करने की आवश्यकता किसके पास होती है सर, ठीक है। क्योंकि इसके लिए बहुत वो चाहिए सर, इमोशनली आप वो है ना कि क्या कह सकते हैं कि भावनाओं के ऊपर के इंसान होंगे सर, जो ये प्रकार का कार्य करने में दो घड़ी भी सोचते नहीं है सर, ठीक है। तो magadh में आपको ऐसे रूलर्स दिख जाते हैं, बिंबिसार जैसे शासक दिखेगा जो काफी प्रोग्रेसिव था। अजातशत्रु तक आते आते हमको देखने को मिल रहा है कि उसने बिंबिसार को मार के या उसको हटा के पावर के ऊपर आया, और अजातशत्रु ही था जिसने इनफैक्ट है ना जलदुर्ग बना दिया। जलदुर्ग का मतलब क्या है कि he was the one who established a fort at Pataliputra, जहां पे magadh की ज्योग्राफी उसको बहुत मदद कर रही है। और उदयन जैसा रूलर जब आता है वो पाटलिपुत्र के अंदर कैपिटल शिफ्ट कर देगा सर, ठीक है ना। तो he shifted the capital at Pataliputra. तो वी सी यहाँ के शासक थोड़ा रिस्क टेकिंग थे सर, ठीक है। और आपको भी पता है ना कि इश्क है तो रिस्क है, रिस्क है तो इश्क है, क्या पता है वो कुछ आजकल डायलॉग चलते रहते हैं, तो वैसी ही कंडीशन आपको यहाँ दिखेगी। So in the Magadhan dynasties, जो पहली डायनेस्टी थी हरियक डायनेस्टी, ये हरियक डायनेस्टी के अंदर रूलर्स काफी पावरफुल थे और स्ट्रॉन्ग थे, एंटरप्राइजिंग थे। खास करके आप देखोगे तो हाथी की आर्मी को इनफैक्ट डेवलप करना, एलिफेंट्स का यूज़ करना आर्मी के अंदर, ये काफ़ी मॉडर्न अप्रोच था उस टाइम के अंदर सर, ठीक है, क्योंकि हाथी की मोबिलिटी बहुत कम होती है। आप देखो हाथी को आप इधर उधर जैसे घोड़े की फ्लेक्सिबिलिटी के साथ उसको हरा सकते हो, वो नहीं हरा पाओगे। magadh के रूलर्स बहुत ही प्रोमिनेंट रूलर्स थे जिन्होंने हाथी का बड़े पाए के ऊपर उपयोग किया। भारत में सिकंदर आया ना, जब when Sikandar came to India, Alexander came to India, तो ये ग्रीक्स आए थे तो वो घोड़ा लेके चलते थे, वेस्ट एशिया से निकले थे जब, ग्रीस से, मैसेडोनिया से, और जब भारत की तरफ आए तो पोरस नाम का राज्य देखा, पुरुषोत्तम झेलम और चेनाब के बीच में रूल करते थे। तो राजा पोरस की सेना के अंदर हाथी देख के उसके सैनिक थोड़े डर गए, बोले हाय तौबा, ये तो हाथी लेके आ रहा है। फिर उनको जानकारी मिली कि अगर वो सतलज नदी क्रॉस करके भारत की तरफ आएंगे तो यहाँ पे नंद वंश बैठा हुआ है, नंद वंश ये वाला सर, जो तीसरी डायनेस्टी थी magadh के अंदर, और ये तो हाथी की राह देके बैठे हुए, ये तो बोले कि आने दो उनको ना, हाथी घुमा देंगे उनके ऊपर सर। तो बहुत डर लग रहा था सर लोगों को, है ना, भय का माहौल था पूरा। तो ये एलिफेंट की स्टोरी आपको यहाँ दिखेगी magadh के सेनाओं के अंदर। शासक बहुत ही मजबूत थे और शासक के पास रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है। रिसोर्सेज में आयरन टूल्स मिलने की शुरुआत हो रही है। अब आप देखिए, मैंने आपको बताया आयरन टूल्स और आयरन, आयरन का दो प्रकार का यूज होता है। In any kind of development metal is use for dual purpose. This might be used in the form of, I would say, war. समझ में आ रहा है आपको? वॉरफेयर के अंदर क्या बनाने के लिए, वेपन्स बनाने के लिए। और दूसरा इसका देखोगे तो टूल्स के रूप में कमर्शियल यूज भी होगा। ये कमर्शियल यूज से दो फायदे हुए सर, ठीक है। पहला हुआ कि जंगल साफ हो गया। आप लोहे की चीज़ें जो बनाते हो, क्या लोहे की चीज़ों से जंगल साफ कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे? यहाँ एबंडेंट क्वांटिटी के अंदर आपके पास आयरन अवेलेबल था, और वो लोहा भी दो प्रकार से, झारखंड में अवेलेबल था और सेंट्रल इंडिया में भी, यहाँ पे भी अवेलेबल था, छत्तीसगढ़ वाले रीजन में। magadh के शासक साम्राज्य बढ़ाते बढ़ाते इस साइड आ गए थे, they came in this region, और जब इस साइड आए तो उनको और लोहा मिला। तो यहाँ सबसे ज्यादा रिसोर्सेज बाकी सारे राज्यों के साथ कंपेयर करेंगे तो किसके पास मिलेगा? magadh के पास मिलेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपको? What I am trying to convey to you, please try to get my point. इन सब राज्यों के अंदर अगर हम लोग कंपैरिजन करते हैं तो मैक्सिमम रिसोर्सेज किसके पास मिल रहे हैं? magadh के पास मिल रहे हैं। ये magadh के शासक ही थे जिनके पास लोहा था। अब कंपेयरली यहाँ पे देखोगे तो नेचुरली अवेलेबल आयरन ओर कहीं पे अवेलेबल है। तक्षशिला के पास चले जाओ, western part of the country में, अब तो पाकिस्तान में चला गया, पर एक टाइम पे तो हमारा ही हुआ करता था। तो ये जो तक्षशिला वाला जो रीजन है, अगर आप यहाँ चले जाइए, यहाँ पे नेचुरली आयरन ओर की अवेलेबिलिटी है।
या हिमालय के फुट हिल्स में चले जाइए जहाँ पे ये मल्ल है, कुशीनगर वाला जो विस्तार है ना, जो बुद्ध के महाजनपद हुआ करते थे एक टाइम के ऊपर, क्या यहाँ पे नेचुरली अवेलेबल आयरन ओर मिल रहा है कहीं पे? Are we getting any kind of naturally available iron ore sir, है ना? We are not getting, actually we are not getting sir. तो magadh को सबसे बड़ा फायदा यही होगा कि magadh के अंतर्गत हमको ये देखने को मिल रहा है कि रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है, और रिसोर्सेज में आप वॉरफेयर के अंदर वेपन्स बना रहे हो। अब वेपन्स में यहाँ के शासक बहुत मजबूत थे। यहाँ पे हमको पता चल रहा है कि मेटलर्जी का डेवलपमेंट हुआ और शासक ने ये ध्यान रखा कि जो मेटलर्जी है, खास करके धातु विज्ञान है, उसके जो भी कारीगर है, आर्टिजन्स है, जो अलग-अलग प्रकार की चीज़ें बना के देते हैं, खास करके आयरन स्मिथ है, उसको स्टेट पैट्रोनेज देना पड़ेगा। किसको? जो लुहार है, जो आपके लिए चीज़ें बना के दे रहा है, उसको हम लोग हमारे कंट्रोल में लेंगे। तो राजा बहुत मजबूत थे, राजाओं ने ऑर्डर दिया, राजाओं ने कहा कि भाई लुहार को सैलरी हम देंगे, आयरन स्मिथ को सैलरी हम देंगे, उसको हमारे लिए काम करना है और हम कहेंगे उस हिसाब से हथियार बनवाना है। जो इनोवेटिव हथियार बना के देंगे उसको हम लोग ज़्यादा क्या कह सकते हैं कि इनफैक्ट है ना, प्रोमिनेंस देंगे। अब अजातशत्रु की कहानी देखिए, आप किताब में देखोगे, ये बाहुबली पिक्चर देखा आप में से कितने लोगों ने देखा बाहुबली? बाहुबली पिक्चर के अंदर आपने एक रथ देखा होगा भल्लादेव का। भल्लादेव है ना, बाहुबली के साथ गद्दी को लेके फाइट कर रहा है। तो ये जो भल्लादेव था, ये भल्लादेव की रथ की कहानी आपको दिखेगी, जहाँ पे हमको पता चल रहा है कि उसके भल्लादेव की रथ के आगे आपको एक चक्का दिखेगा, you will find a blade, और ब्लेड गोल घूमती है, खच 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 कर। एक्चुअली वो जो रथ है वो अजातशत्रु ने यूज किया था अपने दुश्मनों के साथ फाइट करते समय। You will find a rath which is having a blade, round spherical blade, and ये रथ लेके युद्ध में चलता था अजातशत्रु। खतरनाक शासक था सर, है ना। मैंने बताया ना, फादर को हटा के पावर के ऊपर आ रहा है। हाँ, जिगरा नहीं चलता लोगों का ये सब काम करने में। अजातशत्रु हाथ से पकड़ के चलिए, ढाई हजार साल पहले ये सब कार्य कर रहे थे। तो बहुत पावरफुल रूलर में से एक थे, आपको दिखेंगे। और उस समय के दौरान उनके जो रथ थे सबसे इनोवेटिव थे, क्योंकि कारीगर उनके पास अवेलेबल थे, रिसोर्सेज उनके पास अवेलेबल थे। लुहार को कहा था कि आप हमारे अंडर में काम कर रहे हो, नेचुरली रिसोर्सेज अवेलेबल की कोई कमी नहीं है सर। तो राजा के पास एग्रीकल्चर से रेवेन्यू आ रही है, वो रेवेन्यू के थ्रू यहाँ रिसोर्सेज को डेवलप किया। ये रिसोर्सेज नेचुरली अवेलेबल थे जो बाकी सारे राज्यों के पास अवेलेबल नहीं थे। अब, अब उसके सामने आप देखिए, यहाँ कुरु पंचाल करके महाजनपद है, या आप कंपेयर करिए शूरसेना या मत्स्य के साथ, या पकड़ के चलिए कि इस साइड वाले दिल्ली हरियाणा वाले रीजन के अंदर आपके छोटे राज्य थे, क्या इनके पास प्राकृतिक संशोधन थे जितने magadh के पास हुआ करते थे?
अमेरिका आज की तारीख में सुपर पावर बना तो पहला तो उसका एक रीज़न है कि उसके पास इंटरनली काफ़ी सारे वो थे, रिसोर्सेज की कमी नहीं थी। और जब इंटरनल रिसोर्सेज की कमी नहीं होती तो आपका एक फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग हो जाता। इंटरनली अगर आप चीज़ें बैलेंस कर पाते हो तो फिर एक्सटर्नल मार्केट को भी कैप्चर करोगे, समझे कि नहीं समझे? magadh ऐसा ही राज्य के रूप में आपको डेवलप होता हुआ दिख रहा है कि जो इंटरनली काफ़ी स्ट्रांग हो गया था, एंड because internally strong हो गया था तो एक्सटर्नल फिर एक्सपांशन की बात है तो magadh के लिए कोई ज़्यादा चैलेंजिंग नहीं हुआ कि भाई वो तो कर लेंगे सर, वो तो कर लेंगे, हमको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये कंडीशन में magadh के जो रूलर्स थे वो काफ़ी प्रोमिनेंटली कार्य करते। तो कहानी ये है कि magadh के अंदर ये जो पॉलिटिकल सिचुएशन क्रिएट हो रही, magadh के अंदर जो रूलर्स आए हैं, और रूलर्स के अंदर मैंने आपको बताया ये चार डायनेस्टीज का नाम याद रखिएगा। उसमें पहले हरियका, शिशुनाग, नंद और मौर्यस में, उसमें ये जो पहले तीन डायनेस्टीज है जहां पे ये महाजनपद का रूप में कार्य कर रहा था, तब इनके द्वारा काफी सारे बदलाव लाए गए और इनको नेचर ने, प्रकृति ने मदद की। सर कभी-कभी आप देखोगे कुछ-कुछ लोगों को प्रकृति बहुत मदद करती है। एंड we find कि magadh की यहाँ पे आयरन टूल्स का अच्छी तरह से उपयोग करना, वेपन्स के रूप में उसका उपयोग करना, ये आयरन का इनफैक्ट अलग-अलग प्रकार का ट्रेड एंड कॉमर्स के अंदर डेवलपमेंट करना, ये सब चीज़ों के बेसिस के ऊपर से हमको पता चल रहा है कि magadh के यहाँ पे डेवलपमेंट अच्छा खासे होने की शुरुआत हो रही है। Sir getting my point? So we see there are multiple reasons behind the development of Magadh, and one of the prime reasons behind the development of Magadh will be the tools of iron, and in this basis sir. अब आप देखिए वॉरफेयर में मैंने आपको बताया कि ये हुआ, फिर आपने गिलोल खेला होगा, गिलोल खेला है कि नहीं खेला सर? कैटेपुल्ट, कैटेपुल्ट कहते हैं ना, ये magadh के राजाओं ने कैटेपुल्ट बनाए थे बड़े बड़े पत्थर वाले, बाहुबली में देखे होंगे आपने सर, वैसे नहीं पर उससे थोड़े छोटी साइज के थे। दूसरा, magadh के जो शासक थे इनके पास काफ़ी सारा हम लोग कह सकते हैं कि रिसोर्सेस में कमी नहीं थी, क्योंकि रेवेन्यू काफ़ी अच्छी आ रही थी। और आपको भी पता है कि जब रेवेन्यू आती है तो आपका इकोनॉमी का डेवलपमेंट भी होगा sir. Iron actually change the course of history, the history और I would say the impact of iron on the development of Magadh sir, और the role of iron sir. इसके ऊपर से अलग से एक टॉपिक पूछा जा सकता है। जनरली ऑप्शनल के अंदर इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। They can ask you question कि भाई लोहे की असर क्या पड़ी और लोहे ने किस तरह से सेकंड अर्बनाइजेशन में रोल प्ले किया। क्योंकि आप पकड़ने की कोशिश करें कि आयरन का जो उपयोग था, एक तो युद्ध के अंदर तो होता ही था, वेपन्स के अंदर तो होता ही था, दूसरा टूल्स के रूप में बहुत हुआ सर। लोहे ने अलग अलग टूल्स, और मैं कहूँगा कि डाइवर्सिफिकेशन ऑफ ऑक्यूपेशंस को उसने जन्म दिया।
क्योंकि एक इंसान मिस्त्री का काम करेगा, एक इंसान माली का काम करेगा, एक इंसान खेती का काम करेगा, एक लॉजिस्टिक का काम करेगा, एक लुहार का काम करेगा, है ना। तो लुहार की अलग एकमात्र प्रोफेशन नहीं डेवलप हो रही। आयरन से आप देखने की कोशिश करें, लुहार तो खाली चीजें बनाएगा ना। दी आयरन स्मिथ से for example will be making the different different tools of iron, but इसके द्वारा जो टूल्स बनाए गए थे ये टूल्स मार्केट में भी पहुंचते थे ना, और मार्केट में जो अलग प्रोफेशन के साथ जुड़े हुए लोग हैं वो लोहे के ये अलग-अलग प्रकार की जो वस्तुएं हैं बन रही है उसको खरीद के अपना खुद का नया व्यवसाय डेवलप करेंगे। जैसे मिस्त्री जो है वो अपने लिए लोहे का उपयोग अलग तरह से करेगा, कारपेंटर जो है या घर बनाने के लिए यूज हो जाता है, या उसी तौर के ऊपर आप देखोगे तो जो किसान है, पीजेंट, जंगल साफ करने में, क्रॉप्स की कटिंग करने में आपको जो सिकल यूज होता है उसमें काम आ जाएगा। या उसी तौर के ऊपर मैंने आपको बताया माली, हाँ, फॉरेस्टर, ये गार्डनर है, उसके लिए भी काम आ रहा है। इकोनॉमी के अंदर ट्रेड एंड कॉमर्स में वेट्स निकालने हैं, वेट्स एंड मेजर्स याद करिए पिछले क्लास को हड़प्पन्स ने किया था। तो क्या यहाँ पे लोहे का उपयोग नहीं हो सकता? लोहे का उपयोग मल्टीपर्पज वे के अंदर, और जब मल्टीपर्पज वे के अंदर लोहे का उपयोग हो रहा है तो जरूर से फायदा होगा सर। जितनी इकोनॉमी का डाइवर्सिफिकेशन हो रहा है उतनी राज्य को रेवेन्यू बढ़ेगी कि कम होगी? बताओ भाई। जितना इकोनॉमिक एडवांसमेंट होगा और जितनी अलग-अलग प्रकार की एक्टिविटीज डेवलप हो रही है इकोनॉमी के अंदर, जितने प्रोफेशन होंगे उतना ही टैक्स बेस राज्य का बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो लोहे से एकमात्र कमाई का स्रोत नहीं था, याद रखेंगे, प्लीज रिमेंबर कि iron was not the single source of revenue, but when the development of the iron tools took place, the iron tools were used in the machine way, they were used in the weapons, they were used in the other ways. And when they were used in the other ways, it led to the development of the iron lead production and the iron lead industries. And any small small activities. आप घर के अंदर आज की तारीख में देखो, घर बनाने के लिए लोहे की जरूरत पड़ती कि नहीं पड़ती? Even in the present day, iron actually is part of the heavy industries. आप देखोगे ना, and those countries who have actually gone through the industrialization process, you will find कि वहां पे आयरन लेड हैवी इंडस्ट्रीज का डेवलपमेंट होना बहुत जरूरी है। जैसे जापान देख लो, हैवी इंडस्ट्रीज में आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में कितना प्रोडक्शन करते हैं। इतू सा आइलैंड है, ब्रिटेन देख लीजिएगा, इंपोर्ट करवाता है, पर कहीं ना कहीं से उसका आयरन की जरूरत। चाइना देख लो सर, आज की तारीख में चाइना डोमिनेट करता है वर्ल्ड इकोनॉमी को, वहां पे भी हैवी इंडस्ट्रीज का कितना प्रोडक्शन है, उसमें आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री का डेवलपमेंट बहुत अलग है। वो उस टाइम पे तो स्टील नहीं बना था, स्टील तो ये तो क्या मॉडर्न डे रिसर्च के रूप में आया है, अलॉयज का मिक्सिंग करके, पर आयरन जो है वो तो पहले से मिल रहा था।
तो आयरन से इनफैक्ट लोगों की आय के जो स्रोत है वो बहुत बढ़ गए, लोगों के नौकरी पेशे बहुत बढ़ गए, अलग अलग प्रकार के कार्य कर रहे थे। और जब डाइवर्सिफिकेशन ऑफ ऑक्यूपेशन हो रहा है तो स्टेट को रेवेन्यू भी ज़्यादा मिलेगी, मिलेगी कि नहीं मिलेगी सर? आप सोचिए कि राजा के लिए एक स्रोत बन गया, राजा को अलग अलग प्रकार के जितने व्यापार धंधे होंगे, जितनी लोग पैसा कमाएंगे, उतनी उसके लिए राजा के लिए एक सोर्स ऑफ रेवेन्यू बन गई। तो आयरन बेसिकली एक सोर्स ऑफ रेवेन्यू के रूप में उभर के आया। हथियार बने तो हथियार किसके लिए काम में आए? युद्ध करने के लिए। और जब वॉर होता था और राजा जीतता था तो साम्राज्य एक्सपांशन होता था कि नहीं होता था? और जितना साम्राज्य होगा उतना ही आपके लिए एक रेवेन्यू मिलेगा। तो घुमा फिरा के आप देखोगे सब जगह पे पैसा बढ़ रहा है सर, सब जगह पे शासक के लिए पैसा बढ़ रहा है, और जितना पैसा बढ़ रहा है उतना ही राजा के लिए फायदेकारक है लॉन्ग रन के अंदर। Getting my point? तो वी सी मल्टीपल पॉइंट्स, बहुत सारे पॉइंट्स हमको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसी के अंदर से एक पॉइंट जब हम लोग समझते हैं आयरन के अंतर्गत, तो आयरन ने पूरी दुनिया की दिशा और दशा बदल दी। सिक्स सेंचुरी बीसी तक आते आते आयरन का बहुत लार्ज स्केल यूज होने की शुरुआत होती है, और magadh के पास ये काफ़ी अवेलेबल था। उसमें मैंने आपको बताया जंगल वाला विस्तार और हाथी की अवेलेबिलिटी, भाई साहब एक से एक हाथी की availability. Magadh was known for the elephants, और magadh के शासक जो थे they knew how to tame the elephants. उनको पता था कि हाथी को कैसे काबू में लेना है। हाँ, अर्थशास्त्र जो किताब है ना, अर्थशास्त्र के एक चैप्टर में पूरा का पूरा एक सोर्स लिखा गया है जहां बोला गया है कि how to control the elephants and how to use them in the army. हाथी मेरा साथी था साहब, समझे कि नहीं समझे? हाथी मेरे साथी का मतलब यह है कि भाई हाथी के आधारित आपकी पूरी की पूरी सेना चल रही है। ये रीजन के अंदर आपको नेचुरली अवेलेबल इनफैक्ट है ना बहुत सारे हाथी मिल रहे थे, और इनफैक्ट इसका ही उपयोग यहाँ के शासकों के द्वारा किया गया है। So they used elephant in a very noble way and this was not possible for the other states. कुछ कुछ राज्यों के पास तो हाथी थे ही नहीं। जैसे नॉर्थ वेस्ट का स्टेट मैं आपको अभी बता रहा था, I was talking about the state in the north west part of the country, वो कंबोज करके स्टेट बताया ना मैंने आपको, ये वाला। तो ये जो कंबोज है, Kamboj was known for the horses at that time, वो घोड़े के लिए जाना गया। दूसरा क्या है कि magadh की कंडीशन ऐसी है जहां से आपको वाटर की अवेलेबिलिटी तो मिल रही है, पर आप रिवराइन ट्रेड एंड कॉमर्स भी कर रहे हो। रिवराइन नेविगेशन आपके यहाँ पे हो रहा है जो बाकी सारे स्टेट में पॉसिबल नहीं है। रिवराइन नेविगेशन का मतलब यह है कि नदी का उपयोग करके आप ऊपर की तरफ भी जा रहे हो और नदी का उपयोग करके आप नीचे की तरफ भी आ रहे हो।
magadh के रूलर्स के पास आपको ये चीज दिखेगी where the riverine state और the riverine navigation was also possible, जो बाकी स्टेट्स के अंदर पॉसिबल नहीं है sir. Getting my point? So we do get instances that the riverine navigation was also being played as a part of the Magadhan states, and Magadhan states, uh, actually, uh, played a very good role, sir. ठीक है, जहां नदी का इन्होंने यूज किया। और ये जो लोकेशन थी ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। The location of Magadh was located on something called as Uttar Path, जो एक पूरा का पूरा ट्रेड रूट डेवलपमेंट हुआ था, which used to grow from the modern day Bengal and this used to go to this region of the northwest part of the country. Magadh was actually the epicenter of this Uttar Path. याद रखेगा कि the location of Magadh was also very favoring. तो हर जगह से उसको पैसा आ रहा था सर, हर जगह से magadh को पैसा आ रहा था। उत्तर पथ वाला जो विस्तार मैंने आपको बताया, और दूसरा एक रास्ता यूं करके अवंती से होके नीचे जा रहा था, that was known as Dakshin Path. And I would say Magadh was on the, I would say, intersection of both the highways. The first highway was Dakshin Path and the other highway was Uttar Path, जो नॉर्थ का हाईवे। दोनों जगह से magadh की कनेक्टिविटी आपको मिल जाएगी, और दोनों जगह से जब magadh की कनेक्टिविटी मिल रही है तो magadh को पैसा भी मिल रहा है। तो magadh के जो शासक थे उनके पास रेवेन्यू की कोई कमी नहीं है। अब compare to all the other states, इन सब के पास पैसा magadh से कम था, था तो थोड़ा कंपेरेटिवली आप देखोगे तो Magadh was on the richer side. और जब आपके पास आर्मी अच्छी है और इकोनॉमी भी अच्छी है, और आर्मी में आप वो क्या कह रहे हैं कि इसकी शुरुआत कर रहे हो, हाथी का उपयोग कर रहे हो, तो आपके यहाँ पे डेवलपमेंट होगा कि नहीं होगा? बोलो भाई, डेवलपमेंट होगा कि नहीं होगा? तो magadh की कंडीशंस उनको काफ़ी हेल्पफुल करती है। The political situation of Magadh actually helped this king of Magadh of not having, uh, I, I, I would say, uh, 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 revolt or some kind of, we can say कि वहाँ पे जो स्टेबिलिटी है वो काफ़ी अच्छी तरह से चल जाती है sir. Getting upon. So we find कि magadh की जो कंडीशन है उसको काफ़ी हेल्प करती है। ऊपर से magadh के अंदर अगर आप समझने की कोशिश करिए तो मैंने बताया कि गंगा और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज है वो उसको काफ़ी अच्छी तरह से कनेक्शन भी प्रोवाइड कर देती है। कनेक्शन प्रोवाइड करने का मतलब यह है कि magadh के रूलर्स ने यहाँ पे जो रिवराइन नेविगेशन किया उससे भी उनको व्यापार मिला। इनफैक्ट प्राचीन भारत के अंदर हमको पता चलता है कि यहाँ पे एक डेडिकेटेड स्टेट चलाने के लिए, मतलब जो राज्य चलाने की जो सिस्टम होती है उसके अंतर्गत आपको ये magadh स्टेट के अंदर ये नदी का जो है उसकी परमिट सिस्टम डेवलप होती है, जिसे कस्टम ड्यूटी के रूप में हम लोग पहचानते हैं। तो ये कस्टम ड्यूटी का कंसेप्ट भी आपको magadh स्टेट के अंदर दिखेगा। The kings also used to levy the custom duties, वो यहाँ पे कस्टम ड्यूटी भी लेवी करते थे। और ये कस्टम ड्यूटी लेवी करने के आधार के ऊपर भी magadh का जो राज्य का निर्माण है वो भी इसके तरह से हो पाया सर। ठीक है, दूसरी पॉइंट magadh की सबसे बढ़िया है वो है उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन।
ठीक है, लोकेशन का मतलब यह है कि magadh को अगर आप समझने की कोशिश करो पूरी तरह से तो उसकी लोकेशन के अंदर हमको क्या देखने को मिल रहा है सर? जब भी कोई विदेशी आक्रमण होता था प्राचीन भारत में तो दो रूट से होता था। Whenever any kind of foreign invasion used to take place, पहला इन्वेजन जो होता था वो नॉर्थ वेस्ट से होता था। खाइबर करके एक पास दिखेगा, खाइबर पास हिंदू कुश माउंटेन्स के अंदर से। ये जो खाइबर पास है that was one of the entry points to India. And during this six century BC period, और पहले तो पर्शियंस आए, आपको पता होगा भारत में विदेशी आक्रमण के तहत फारसी लोग पहले आए ईरान से, साइरस, जर्सिस, डरायस, इस तरह के राजा के नाम आपको दिखेंगे। और उसके बाद आप थोड़े समय तक देखोगे तो आपको ग्रीक्स दिखेंगे। ग्रीक्स, सिकंदर आता है, अलेक्जेंडर का नाम सुना होगा आपने। ये दोनों के दोनों जितने भी फॉरेन इन्वेजन्स हुए वो दो रूट से हुए, एक खाइबर पास से हुआ और दूसरा आप देखोगे तो यहाँ पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान ईरान वाले रीजन में आया है बोलन पास। magadh की पॉलिटिकल सिचुएशन ऐसी है कि जब भी कोई विदेशी आक्रमण हुआ है कंटिन्यूअसली इन this period, एक तो पर्शियंस आए, ग्रीक्स आए, magadh तक कोई पहुंच ही नहीं पाया। Magadh was on the vicinity of the eastern part of the country and that provided one of the biggest, I would say, political stability to the development of the kingdom. Magadh के ऊपर तीन डायनेस्टीज रूल करती है, Haryanka dynasty, Shishunaga dynasty and the Nanda dynasty. None of them directly faced any kind of foreign invasions by the Persians and the Greeks. Persians sixth century onward से, मतलब 550 के बाद के पीरियड से भारत में आने की शुरुआत करेंगे and they will be coming across a period of 100 years. और ग्रीक्स आए 320 के बाद, 327 के अंदर अलेक्जेंडर आया। इनमें से कोई भी समय के दौरान कोई पाटलिपुत्र तक क्या दूर की बात है, यहाँ ईस्टर्न इंडिया में नहीं आ पाया, सब लोग यहाँ पे रेस्ट्रिक्ट हो गए थे। सिकंदर भी सतलज नदी क्रॉस करके नहीं आ पाया, he could not cross the Sutlej river. Sutudri लिखा गया है वैदिक लिटरेचर के अंदर। तो magadh में एक पॉलिटिकल अच्छी बात हो गई कि विदेशी आक्रमण नहीं हो, और विदेशी आक्रमण नहीं हो पाए तो भी magadh को पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मिलेगी। सर गेटिंग my point, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपको? तो आप पकड़ के कोशिश करिए और समझिए कि हम लोग जो पॉइंट्स का डिस्कशन कर रहे हैं, हम लोग जो पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं, उसमें मैं टर्न बाय टर्न आपको बता रहा हूं कि why Magadha was able to develop its own empire and out of the 16 Mahajanapada why Magadha was able to survive. उसमें बहुत सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है। उसमें जो पहला फैक्टर है वो है ज्योग्राफी।
और ज्योग्राफी के अंतर्गत उसकी लोकेशन देखोगे तो उसको लोकेशन काफ़ी हेल्पफुल कर रही है। Getting my point? ये लोकेशन के अंतर्गत मैंने आपको बताया कि magadh के ऊपर कोई फॉरेन इन्वेजन्स नहीं हो रहे हैं, और फॉरेन इन्वेजन ना होने के कारण magadh के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी क्रिएट हुई। जहां राजकीय रूप से कोई विदेशी आक्रमण नहीं हुआ तो राजा को अपने हिसाब से पॉलिसीज को इम्पोज करने का भी अधिकार मिला और राजा के हिसाब से शासन भी चल पाया sir. Getting my point? So what do we see over here? We see the geographical conditions always favor the state of Magadh, where the location, no foreign invasion led to the political stability. And when this political stability emerged, we also find the geography helped in the form of the resources. And these resources include the water availability. The water was used for two conditions, I would say. एक तो प्लेन्स का एरिया है जहां पे एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट हुआ विथ मिनिमम इरिगेशन, याद रखेगा, with minimum irrigation they were able to get maximum revenue. They were able to get maximum revenue. This is very much important. हाँ, आप नोट्स बनाते रहिएगा पीछे कि with minimum irrigation they were able to get maximum revenue. क्यों? क्योंकि एग्रीकल्चर काफी अच्छे से डेवलप हो पाया। दूसरा मैंने आपको बताया river and navigation, river and navigation, इनको कनेक्टिविटी मिल गई। कनेक्टिविटी के कारण over a period of time trade and commerce भी बढ़ गया। एंड ट्रेड एंड कॉमर्स के अंतर्गत हमको क्या पता चल रहा है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ और इवेंचुअली राजा के पास रेवेन्यू बढ़ गई। समझे कि नहीं समझे? इसी रिसोर्सेज के अंतर्गत हम लोग लिखेंगे कि इनके पास आयरन टूल्स भी मिल गए, और आयरन टूल्स के अंतर्गत क्या मिल गया sir? We come to know that the rulers of Magadh were able to get the iron tools in the form of weapons. दूसरा क्या हो गया सर, अदर इकोनॉमिक एक्टिविटीज में आयरन टूल्स का यूज होने की शुरुआत हुई। The weapons used in the expansion way, and simultaneously when we see the economic activities, we find some kind of diversification took place. This led to more and more of income, and eventually the revenue for the state also increased. राज्य के लिए जो रेवेन्यू है वो भी बढ़ गई सर। Getting my point? तो ये भी आपके लिए एक फायदे कारक हो रहा है। तीसरा इसके अंतर्गत हमको क्या देखने को मिल रहा है, what do we see over here? We find the geography and the resources played its own role. We also see that the Magadh state had a good political conditions and the polity actually helped them.
When we see the polity we find good stability. The rulers were quite enterprising. Enterprising rulers का मतलब अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि यहाँ के राजा जो थे वो कैसे थे, magadh के राजाओं के अंतर्गत भारी करने की चीज़ थी। और इसमें हम लोग लिखेंगे कि अपनी आर्मी को मॉडर्नाइज करना और एलिफेंट्स का उपयोग करना। सर गेटिंग my point, समझे कि नहीं समझे? तो हम लोग इसके अंदर से लिख सकते हैं कि the political stability and the rulers were quite enterprising and we find the army of Magadh, उसको काफ़ी मॉडर्नाइज करते हुए इन्होंने एलिफेंट्स का यूज़ किया। इनफैक्ट इनकी कंडीशंस इतनी अच्छी थी कि ये लोग कैश में सैलरी देने की बात करते हैं। और कैश में सैलरी के अंतर्गत मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर बताया था कि ये वो पीरियड है जब हमको पता चलता है कि इनकी इकोनॉमी काफ़ी अच्छी चल रही है और हमको पता चल रहा है कि पंच मार्क कॉइन्स का डेवलपमेंट हो रहा है। याद आया आपको पंच मार्क कॉइन्स? मैंने पिछले क्लास के अंदर बताया था। ये जो सिल्वर के पंच मार्क कॉइन्स अवेलेबिलिटी थी सर, वो काफ़ी सारे राजाओं के द्वारा इश्यू किए गए थे। और आप जब कैश में सैलरी दे रहे हो, सैनिकों का मोरल भी डाउन हो नहीं होगा सर, इकोनॉमिक एडवांसमेंट हो रहा है, स्टेट कंट्रोल लेके बैठा हुआ राजा एक से एक तूफानी करने का सोच रहा है। The king is thinking कि मुझे कुछ तूफानी करना है, साम्राज्य विस्तरण करना है सर। और राजा बहुत रूथलेस थे। मैंने आपको बताया कि राजा कैसे हुआ करते थे, रूथलेस हुआ करते थे। रूथलेस किंग का मतलब क्या है सर? ठीक है, तो यहाँ किताब के अंदर आपकी इंटरेस्टिंगली एक लाइन लिखी गई है सर, ठीक है। We find कि ruthless ambitious of the kings whom Bimbisara, Ajatashatru, Mahapadma Nanda are best known, their minister who help to implement their policies. कितने रूथलेस थे? तो आप देखने की कोशिश करिए कि अजातशत्रु जो है वो कैसे पावर के ऊपर आया, बिंबिसार को उठला के। अजातशत्रु इतना रूथलेस था कि उसने कोशाल के ऊपर अटैक करने का पूरा प्लान बना दिया था। प्रसन्नजीत का नाम मैंने अभी आपको बताया, was the ruler of Kosala and he was his maternal uncle as well sir. उसकी मदर का ब्रदर हुआ करता था। Prasenjit was actually the brother of his mother, but Ajatashatru कहता तो क्या फर्क पड़ता है, मेरा मामा है तो क्या हो गया, साम्राज्य तो साम्राज्य होता है। इसके लिए यहाँ पे ये शब्द लिखा गया है रूथलेस एम्बिशियस। राजा भी कैसे है, वेरी रूथलेस, सोचते नहीं है दो घड़ी। और इनके पास मंत्री भी एक से एक ढांसू मिलते हैं, इनको मदद करने के लिए कहते हैं कि भाई किस तरह से इनका यहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है। तो magadh में पॉलिटिकल एडवांसमेंट की हम लोग जब कंडीशन देखते हैं तो राजा मजबूत है और ये राजा अपनों को भी नहीं छोड़ रहा है।
आपके एथिक्स के syllabus में एक टर्म है इमोशनल इंटेलिजेंस। आप कभी समय मिले तो पढ़िएगा उसको, भावनात्मक बुद्धिमत्ता करके एक शब्द डाला गया। और ऐसा कहा गया है कि एन सिविल सर्वेंट और a good leader should be emotionally intelligent. उसको भावनाओं में आके निर्णय नहीं लेने चाहिए। अजातशत्रु एक ऐसा ही रूलर था जो इमोशनली इंटेलिजेंट था, जो कहता है कि आ, मेरा साम्राज्य बनने में जो भी रोड़ा आएगा, any obstruction that is coming in between my empire expansion, तो उसको तो मैं ख़त्म कर दूंगा sir, I try to finish it out. So वो चाहे मेरे फैमिली मेम्बर्स हो, वो चाहे मेरे फादर साहब हो गए, किसी को नहीं छोड़ेंगे। ये नंद डायनेस्टी के रूलर्स थे महापद्मा सर, जिनके द्वारा इनफैक्ट नंद डायनेस्टी का फाउंडेशन रखा गया था। इतने पावरफुल रूलर थे, हाथी बाथी का एक्सपांशन करते हुए उपयोग कर लेने की कोशिश की और कहा किसी को नहीं छोड़ेंगे, आने दो सबको सर। इकोनॉमिक डाइवर्सिफिकेशन हो रहा है, पॉलिटिकल एडवांसमेंट हो रहा है। राजा एक से एक अपनी रूथलेस पॉलिसीज के लिए जाने गए हैं सर। Getting my point? सो इसमें हम लोग लिख सकते हैं कि ruthless ambitions of the king, समझ में आ रहा है आपको, was also the point responsible behind the development of Magadh. आप magadh को आप खाली एक ये कंडीशन में मत देखिए कि भाई magadh मतलब खाली साम्राज्य विस्तरण हो गया, आप उसको मोटे मोटे पॉइंट के रूप में आपको बता रहा हूं कि समवेयर इन बिटवीन 600 बीसी और 550 बीसी ऑनवर्ड्स जब पॉलिटिकल ट्रांजिशन हो रहा है भारत में, तो बहुत सारे पॉइंट्स इसमें रिस्पॉन्सिबल दिखेंगे। और उसमें भी magadh के अंतर्गत हमको क्या देखने को मिल रहा है कि इसकी ज्योग्राफी उसको बहुत मैटर कर रही है, क्योंकि कोई भी विदेशी आक्रमण हो रहा है, any kind of foreign invasion even it is taking place, it is taking place in this regions. कोई magadh तक तो आ ही नहीं पाया। अमेरिका आज की तारीख में जगत का जमादार बन के क्यों बैठा है सर? Why it is saying कि मैं तात हूँ? तात समझ में आता है कि I am the father figure of the world. खैर अब तो बदल गई है पूरी balance of power system. Afghanistan में आपने देखा क्या हालत हुई उसकी, पर पोर्ट्रे तो अभी भी करेगा कि हम सुपर पावर। उसका एक मुख्य कारण है कि उसकी ज़मीन के ऊपर कहीं वर्ल्ड वॉर नहीं खेले गए। अमेरिका पूरी दुनिया में युद्ध करेगा पर अपने घर के वहां पे युद्ध नहीं आने देगा सर, ठीक है, उसकी पॉलिसी ही वैसी है, क्योंकि अमेरिका को पता है कि बेटा अगर मेरे घर के आंगन में युद्ध हो गया तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी खत्म हो जाएगी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा, रेवेन्यू नहीं मिलेगी, खत्म होगी हमारी existence. So they will make sure कि एनी काइंड ऑफ वॉर या इनको क्या है डेमोक्रेसी का झंडा गाड़ने के लिए कोई भी प्रदेश मिलेगा दुनिया के दूसरे कोने में दिखेगा। वो साउथ अमेरिका में काम करेगा ये, या एशिया में आके करेगा, यहाँ साउथ एशिया में आके कर देगा, या सेंट्रल एशिया में, अफगानिस्तान में अभी ये हुआ, थोड़े साल पहले वियतनाम में किया था सर, है ना। घर का आंगन तो संभाल नहीं पा रहे हो। क्यूबा आप देखिए अभी भी, खैर तो अलग ही कहानी आपको दिखेगी। पर एक चीज़ आपको अमेरिका के अंदर दिखती है, वो है political stability, because lack of foreign और I would say foreign invasions directly, सिवाय के जापान ने किया 1941 में, उसके सिवा अमेरिका के ऊपर किसी ने विदेशी आक्रमण सीधा नहीं किया है। तो magadh की भी यही स्थिति है।
इतने आक्रमण हुए प्राचीन भारत के अंदर, पर magadh के दरवाजे तक बहुत रेयर केस में लोग आएंगे। इंडो ग्रीक्स करके एक राजा आपको दिखेंगे, वो भी आने की कोशिश करते हैं, पर magadh का उस टाइम पे जो सेनापति था पुष्यमित्र, कहता है कि मैं नहीं अलाउ करूंगा कोई गरीब वीक लोगों को पाटलिपुत्रा के दरवाजे तक थोड़ी दस्तक दे सकता है। तो उसने फिर मौर्य राजा को मार दिया और फिर then he came to power, Brihadratha को मार के पावर के ऊपर आया। और मूल कहने की बात है कि Magadh is always safeguarded from foreign invasions, याद रखेगा। And because it was safeguarded from invasions, they can use this resources and the money in their development and in their own, I would say, existence. आप देखिए भारत के साथ आज की तारीख में प्रॉब्लम क्या हो रहा है, कश्मीर और चाइना का जो फैक्टर है, मतलब पाकिस्तान और चाइना का फैक्टर, उसको लेके हमारे बहुत सारे रिसोर्सेज हम लोग डाइवर्सिफाई करते हैं, करने पड़ेंगे क्योंकि हमारी सिक्योरिटी का प्रश्न है, हमारी एग्जिस्टेंस का प्रश्न है। कल उठ के अगर पाकिस्तान के साथ इश्यू सॉल्व हो गए या चाइना के साथ इश्यू सॉल्व हो गए, तो हमारी जितनी भी एनर्जी हम लोग डेवलपमेंट में लगा सकते हैं और we can actually grow out. Magadh के साथ भी ये हो रहा था कि बीच में और भी किंगडम्स थे, तो magadh इनको निपटाने में लगा था। उसको ये डर नहीं था कि कोई खैबर पास से आ जाएगा, उसको ये डर नहीं था कोई बोलन पास से आ जाएगा, आएगा तो आ के मथुरा के आगे क्रॉस नहीं कर पाएगा, और आया भी सही यहाँ से सौ लोग लेके, इवेंचुअली पाटलिपुत्र तक पहुंचते पहुंचते उसके पास पचास लोग ही होंगे या पांच लोग होंगे। magadh वाले कहेंगे आने तो दो, निपटा देंगे। बुलाते पर जाने का नहीं, magadh बुलाता था पर कोई जा नहीं पाता था। लोग अपनी मर्जी से आते थे पर magadh वालों की मर्जी से वापस जाते थे। इतनी पावरफुल डायनेस्टीज आपको देखेगी magadh के अंदर। और यहाँ के राजा भी बहुत स्मार्ट है, मैट्रिमोनियल अलायंसेस करते थे। बिंबिसार के बारे में आप देखोगे तीन तीन शादी की थी, ही मैरिड थ्री टाइम्स ऑफिशियली, है ना। खेमा करके एक राजकुमारी दिखेगी आपको मादरा वंश की, यहाँ पंजाब से ऊपर, दिल्ली से ऊपर की तरफ जाओगे पंजाब की तरफ पहाड़ियों में। फिर यहाँ इसकी प्रसन्नजीत की सिस्टर के साथ शादी कर रहा है सर, कुशाल देवी, नाम ही है कुशाल देवी, कुशाल वंश की राजकुमारी थी। तो ऐसे आपको मल्टीपल मैरिजेस देखेंगे, और मल्टीपल मैरिजेस के कारण यहाँ के जो शासक थे उनको एक शांति मिल जाती है कि विदेशी आक्रमण नहीं होगा, हमारे पड़ोसी हमको निपटाने नहीं आएंगे। क्यों, कैसे आएंगे, समधी के ऊपर थोड़ी युद्ध करेंगे। तो इससे भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मिल रही है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी magadh को मिलने के पीछे बहुत सारे कारण हैं। तो ये इतने सारे आपके डेवलपमेंट हुए एम्पायर्स के अंतर्गत, तो इन सब परिस्थितियों में हमको देखने को मिल रहा है कि magadh को इकोनॉमी मदद कर रही है, magadh को यहाँ के रूलर्स मदद कर रहे हैं, और इनको किताबों के अंदर लिखा गया है। बुद्धिज्म और जैनिज्म की किताब आपको दिखेगी, दिव्यवादन, द्वीपवंश, महावंश, द्वीपवंश महावंश तो खैर अशोक के ऊपर ज्यादा बोलते हैं, पर दिव्यवादन आपको दिखेगी। जैन लिटरेचर के अंदर भगवती सूत्र, ये वो किताबें हैं जो magadh के रूलर्स को हाईलाइट करके बताती है कि भाई यहाँ तो खतरनाक राजा हुआ करते थे। जैनिज्म वर्धमान महावीर इसी समय पे हो गए जब यहाँ magadh का डेवलपमेंट हो रहा था, क्योंकि जैनिज्म के अंतर्गत 540 से लेके 468 बीसी तक आपको वर्धमान महावीर का पीरियड दिखेगा।
और सिद्धार्थ गौतम मतलब गौतम बुद्ध है, वो 568 से लेके 483 बीसी वही टेंटेटिवली टाइम फ्रेम दिखेगी। तो उसी समय तो magadh का डेवलपमेंट हो रहा था, तो उनके ऑथर्स भी लिखते हैं कि यार यहाँ के राजा खतरनाक थे, तो इनका नाम याद रखेगा। उसमें भी अजातशत्रु जो है वो magadh को कितना प्लान कर रहा है, उसने देखा कि अगर magadh का विकास करना है तो राजगीर से मुझे बाहर आना पड़ेगा। magadh का पुराना कैपिटल था Rajgir, the old capital of Magadh was Rajgir. Ajatashatru realise कि मुझे एक स्टेप आगे जाना है इससे, I do not want to confine to the four walls of Rajgir. Initially Rajgir was the capital, जहां उसको बहुत मदद करता है क्योंकि राजगीर के अंदर भी उसको पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मिल रही थी। आप देखिए पटना से सट के एक आध घंटे ऊपर की तरफ जाओगे आपको राजगीर दिखेगा। और राजगीर की खासियत ये है कि आउटस्कर्ट्स के अंदर है एक घंटे में, वहाँ तीन साइड के ऊपर आपको छोटे छोटे पहाड़ दिखते हैं, टिल्ले दिख जाएंगे, small small I would say mountains, hills कहते हैं, हिल्स। और छोटी छोटी पहाड़ियों के बीच में आपको राजगीर दिखता है। नाम ही है राजगृह या राजगीर, पुराना नाम है राजगृह। ग्रह का मतलब होता है घर, किसका घर? राजा का घर। पुराने समय के अंदर magadh की जो हरियक डायनेस्टी रूल किया करती थी, हरियक डायनेस्टी के अंतर्गत मैंने आपको बताया कि सर जब बिंबिसार रूल कर रहे थे, जहां से magadh की डेवलपमेंट होने की शुरुआत हो रही है, उस समय के दौरान इनका जो मुख्य कैपिटल हुआ करता था that was Rajgir. Rajgir. Ajatashatru ने क्या किया, उसने पाटलिपुत्र को फोर्टिफाई कर दिया। उसने देखा, या उसका पुराना नाम था Pataligram, so old name was Pataligram. So what Ajatashatru did, Ajatashatru actually fortified the Pataligram. उसने देखने की कोशिश की कि अगर मुझे यहां से बाहर जाना है, if I want to expand the empire I need to have strategic location, और स्ट्रेटेजिक लोकेशन मुझे तभी मिल पाएगी जब मैं राजगीर से बाहर निकल जाऊंगा। तो इनिशियल अर्ली कैपिटल था राजगीर या राजगृह, क्या नाम था? राजगृह। राजगृह, गृह का मतलब होता है घर, राज का मतलब होता है राजा का घर। तो वहां पे इनका किला हुआ करता था जो नेचुरल प्रोटेक्शन इनको मिलता था। नेचुरल प्रोटेक्शन क्यों मिल रहा था? क्योंकि वहां पे इनकी ज्योग्राफिकल कंडीशन ऐसी थी कि कोई अटैक नहीं कर पाएगा। तीन बाजू से पहाड़ी थी, एक बाजू से नदी चलती है। magadh के स्नाइपर राह देख के बैठे थे, बेटा आओ तो सही, बोले हेडशॉट मारेंगे सीधा सर के ऊपर यहाँ पे, है ना, तीर कमान हमारे पास में है। समझे कि नहीं समझे? magadh को नेचुरली काफी सारी चीजें मिल गई यार। कुछ कुछ चीजें होती है ना यार जीवन में, अब नसीब में मानते हो कि नहीं मानते हो सर? प्रकृति मतलब जिसे हम लोग नेचर कहते हैं, एट टाइम्स आपको देखने को मिलेगा कि जिसके पास नेचुरल एडवांटेज है ना, वो जीवन में काफ़ी आगे चले जाते हैं। कद काठी के रूप में किसी को मिलेंगे, किसी को दिमाग के रूप में मिलेंगे, है ना, किसी को और चीज़ों के अंदर मिल जाएंगे। तो हम उनको देख के कभी-कभी बुरा फील होता है कि साला हम आगे क्यों नहीं जा पाए, है ना। उसने वो चार छल्ले वाली गाड़ी ले ली यार, है ना, पर उसके पास नेचुरल एडवांटेज था। शायद हो सकता है कि उसके बाप दादाओं के पास बहुत पैसा था, नेचुरली था ना, पुरानी जनरेशन से मिल रहा है, उसके पास बहुत संपत्ति थी। आप अभी बनाओगे, है ना, मेक it large करिएगा, थोड़े सालों के बाद हो जाएगा आपको भी। तो magadh के साथ भी ये हो रहा है कि राजगीर जो पुराना कैपिटल है वो नेचुरली सेफ था। सेफ होने का मतलब है कि वहाँ पे भी सीधा अटैक नहीं हो पा रहा। उसमें भी जब नए रूलर्स आए, बिंबिसार के बाद अजातशत्रु आया, उसने क्या किया, जल दुर्ग बना दिया। जल दुर्ग का मतलब है पानी में किला बना दिया। उसने जो पाटलिपुत्र या पाटलिग्राम पुराना नाम, वहां से फिर पाटलिपुत्र बना लेटर पीरियड में। तो पाटलिग्राम जो है वहां उसने उसकी लोकेशन देखी कि यार ये जगह बढ़िया है, यहाँ पे अगर मैं बढ़ाऊंगा तो मेरी सिक्योरिटी और बढ़ जाएगी और मैं एक्सपांड भी कर पाऊंगा, क्योंकि कंट्रोल कर पाऊंगा पूरे हाईवेज को, नदी को कंट्रोल कर पाऊंगा, ट्रेड रूट्स को कंट्रोल कर पाऊंगा। राजगीर में ट्रेड रूट कंट्रोल करने थोड़े भारी पड़ रहे थे, तो राजगीर को वैसा का वैसा रहने दिया। बोले कोई बात नहीं, वहां पे तो अभी कैपिटल चल रहा है, बट I make sure कि मैं यहाँ पे दूसरा कोई डेवलपमेंट करूँ। उदयन करके राजा आया जिसने पाटलिपुत्र पे कैपिटल शिफ्ट कर दिया। उसी की डायनेस्टी से बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन, उदयन तक आते आते कैपिटल शिफ्ट हो गया। बोले चलो दूसरी जगह राजधानी शिफ्ट करना, shifting of capitals, it's a very tough thing. हाँ पता है ना आपको, shifting of capital medieval India में एक राजा था मोहम्मद बिन तुगलक, नाम सुना है कि नहीं सुना सर? ये महाशय ने प्रयत्न किया कि हम दिल्ली से दौलताबाद चले जाएंगे आज के दक्खन में, देवगिर रामचंद्र यादव वंश के या सेना वंश के राजा थे, खिलजी उसको डिफीट करते हैं, उसके बाद तुगलक आए ना, तो उसमें मोहम्मद बिन तुगलक करके राजा आया, तो डिसाइड करता है कि पूरा दक्खन जीत जाऊंगा, I win the whole of Deccan, South India. पैसा बहुत है ना साउथ के अंदर, रिसोर्सेज भी कमी नहीं है। तो भाई साहब ने दिल्ली से दौलताबाद गए और दिल्ली से दौलताबाद जाके मुंह उठा के वापस आए, क्योंकि वहाँ कंट्रोल नहीं कर पाए और दिल्ली भी हाथ से चला गया, मंगोल इन्वेजन होने की शक्यता, बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो गए, इकोनॉमिक क्राइसिस क्रिएट हो गए। magadh के रूलर्स बहुत स्मार्ट थे, they actually played with the shifting of capital. No one knew that ये चलेगा कि नहीं चलेगा। हो सकता था कि राजगीर से अगर पाटलिपुत्र शिफ्ट हुए तो राजगीर भी हाथ से जाता, पाटलिपुत्र भी हाथ से जाता, डेवलपमेंट ना हो पता। You know ना, आपको एक कंसेप्ट पता है, ज़मीन का एक कंसेप्ट होता है। There are certain land that you that actually do not accept any kind of overlord और सुजरिटी। कुछ कुछ ज़मीन के टुकड़े ऐसे होते हैं जहां आप राजा बन के या मालिक बन के जाओ, ज़मीन आपको स्वीकारती नहीं है। ये ऐतिहासिक रूप से आपको देखने को मिलेगा। हाँ, मैं कोई होक्स नहीं बता रहा हूँ। दिल्ली के ऊपर जाके देखिए, दिल्ली में जिन जिन लोगों ने कैपिटल शिफ्ट किया है, कुछ कुछ लोगों को दिल्ली का कैपिटल सजा ही नहीं, तो उसको स्वीकार नहीं किया, दिल्ली ने श्राप दे दिया। अंग्रेज़ों को देख लीजिए, 1911 में they had their capital till Calcutta. 1911 तक इनका कैपिटल कैलकाटा था, क्योंकि वहाँ से प्लासी से शुरुआत की थी बंगाल जीतने के बाद 1757 में। तब से उन्होंने कैलकाटा को भी फोकस रखा कि भाई, और 1690 में उसका फोर्ट बना दिया था, फोर्ट विलियम, तो वहाँ से सिस्टम चल रही थी। 1911 में इनको कुछ हुआ कि वो तूफानी करते हैं, तो दे शिफ्टेड टू दिल्ली, और दिल्ली में शिफ्ट किया, उसमें 30 साल के बाद घर पे चल गए। 36 साल के बाद 1911 से 1947 देख लीजिए, 37 36 ईयर्स हार्डली निकल पड़े सर, समझे कि नहीं समझे। फिर आपकी यहाँ पे ये मुगल्स की कहानी है। मुगल्स में इनिशियली अकबर तक ये लोग है ना, या जहांगीर तक आप देखोगे तो दिल्ली में रूल नहीं करते थे, आगरा से रूल करते थे। लोधीज भी आगरा से रूल करते थे, है ना, सिकंदर लोधी और उन सब के समय से। तो मुगल्स भी ज़्यादातर, बाबर भी आगरा में ही ज़्यादा ठहरा। फिर ये शाहजहाँ आया, शाहजहाँ कहता कि नहीं आई गो टू दिल्ली, तो जाओ भाई साहब, <laughs> और दिल्ली गए। शाहजहाँ को उथला दिया गया, औरंगज़ेब पावर के ऊपर आया दिल्ली में ही। और फिर देखिए औरंगज़ेब के पतन के बाद दिल्ली इतना हो गया, समझे कि नहीं समझे। After the decline of Aurangzeb और the death of Aurangzeb, Mughal बादशाह की हालत क्या हो गई, शाह आलम की जगह शाह पालम बोलने लग गए। मतलब यह है कि मुगल राजा की अब कहानी जो है वो दिल्ली के बाहर नहीं जा रही है, उसकी उसकी शक्ति है, उसकी जो पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई। तो वही कंडीशन आपको यहाँ दिख रही है। पाटलिपुत्र में यहाँ के जो रूलर्स थे काफ़ी एंटरप्राइजिंग थे, मैंने आपको बताया ना, तूफानी करने वाले। और ये तूफानी करने के अंतर्गत शिफ्टिंग ऑफ कैपिटल किया भाई, ये बहुत बड़ा रिस्क होता है। कभी सोचिएगा कि एक राजा यहाँ पे शिफ्टिंग ऑफ कैपिटल कर रहा है, मतलब वो आग से खेल रहा है। रिस्क इन्वॉल्वमेंट समझ में आता है आपको? ये बहुत बड़ा पॉइंट है इतिहास के अंदर, और काफ़ी लोगों ने मार खाई है इसमें। Many people have actually lost their empires and lost their political existence and economy and everything once they shift the capital. आप राजगीर से पाटलिपुत्र ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है आज की तारीख में, तब तो बहुत बड़ा डिस्टेंस था ना यार, तब तो बहुत बड़ा डिस्टेंस होता है जब आप पाँच माइल भी चलना है, पाँच गांव भी चलना है, even it takes around a day. आज उतनी कनेक्टिविटी नहीं थी, आज तो एक्सप्रेसवे बन गए हैं, बड़ी बड़ी क्रेन्स अवेलेबल हो गई है, ट्रक्स अवेलेबल हो गई है, आप आराम से मूवमेंट कर सकते हो। तब तो वो भी नहीं था, उसके बावजूद भी शिफ्ट कर रहा है। यहाँ के राजाओं ने शिफ्टिंग किया सर कैपिटल्स को, अपनी पॉलिसीज को बदल दिया sir. Getting my point? Initially Rajgriha या राजगीर मैंने आपको बताया was the capital of Magadh. इसको हाउस ऑफ the king कहते थे। क्या कहते थे? हाउस ऑफ the king कहते थे। राजगीर को इन्होंने फोर्ट बनाया इनिशियली और उसको स्टेबल किया क्योंकि ये पहाड़ियों के बीच में था। Over a period of time fourth century तक आते आते इन्होंने क्या कर दिया, पाटलिपुत्र के अंदर कैपिटल शिफ्ट कर दिया। और एक्चुअली इनकी जो रिस्क थी उनको फ़ायदे में लेके आई। समझे कि नहीं समझे, है ना? तो इश्क है तो रिस्क है। ये जो कंडीशन हम बोलते हैं ना, magadh वाले को बहुत फ़ायदा मिलती है।
अजातशत्रु ने तो सोचा था कि यहाँ पे भविष्य में किला बनाएंगे, पर उसके पहले वो मर गया। अजातशत्रु के बाद magadh के अंदर दूसरा राजा आया, कौन आया? उदयीन। और उदयीन को जब उथला के या उदयीन के बाद की जो किंग्स के अंतर्गत शिशुनाग डायनेस्टी आई और नंद वंश आई, इनको तो पाटलिपुत्र बहुत फेवर में आया कि भाई साहब बढ़िया जगह है। पुरानी राजगीर की कंपैरिजन में पाटलिपुत्र को देखोगे तो ज्योग्राफिकली भी एडवांटेज है, इकोनॉमिकली एडवांटेज है, पॉलिटिकल एडवांटेज, कल्चरल एडवांटेज, सब जगह का एडवांटेज। बुद्ध जो थे वो इनिशियली राजगीर में ठहरते थे, क्योंकि बुद्ध इन दोनों को अपने शिष्य के रूप में कंसीडर करते थे। Bimbisara and Ajatashatru, they were the rulers at that time of Magadh. They used to control almost all of the Aryavart. Aryavart मतलब नॉर्थ इंडिया वाला रीजन। बुद्ध इनके वहां पे गए, बिंबिसार नतमस्तक हो जाता है कि महाराज आप खुद पधारे हो यहाँ, प्रभु पधार गए हमारे, है ना। तो ये कंडीशन आपको यहाँ दिखेगी। तो magadh का फॉर्मेशन के पीछे बहुत सारे आपको डेवलपमेंट दिखेंगे। पाटलिपुत्र पे जो कैपिटल शिफ्ट हुआ उसके बाद तो इनको और फायदा हुआ, because they were able to command the routes along the Ganga river. Ganga नदी में से कौन आ रहा है, कौन जा रहा है। बड़े बड़े किले बनाए। Can you see the wall? ये वॉल अभी भी दिख रही है सर आपको। फोर्टिफिकेशन, किला बनाने की पहले राजगीर की थी और फिर लेटर ऑन पाटलिपुत्र में तो जल दुर्ग बनता है भाई, नदी के किनारे के ऊपर किले बनते हैं, आक्रमण हो ही नहीं पाएगा, करेगा तो सही, देख लेंगे उसको, फोड़ देंगे ये लोग sir. Getting my point. NCERT पूछती है प्रश्न, why were this walls built? क्यों बनते भाई ये दीवारें? दीवारें बनने के कारण क्या थे? दीवारें बनने का कारण मुख्य यही था कि यहाँ पाटलिपुत्र को सेफगार्ड करना था, राजगीर को सेफगार्ड करना था, किले बंद है, हड़प्पन से सिटाडेल बनाए कि नहीं बनाए। इन सब परिस्थितियों में magadh के पास एक ऐसी एग्जिस्टेंस उभर के आई और magadh के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है कि ये जो रूलर्स थे उसमें हाथी का उपयोग करना, युद्ध करना, रिसोर्सेज को अच्छी तरह से यूज़ करना, इन सब का बेसिस धीरे धीरे बना और वहाँ से ही over a period of time क्या होता है, we find an empire will be built. जब यही magadh की जो डायनेस्टीज थी, हर्यक, शिशुनाग, नंद और उसके बाद मौर्यज आए, ये मौर्यस तक आते आते पूरा हालात बदल गया, जज्बात बदल गया और इसी पीरियड के समय पे अब साम्राज्य विस्तरण होने की शुरुआत होगी सर। गेटिंग my point? समझे कि नहीं समझे? तो आपको ये पॉइंट समझ में आ रहा है कि कैसे ट्रांजिशन हुआ, how the transition took place, समझे कि नहीं समझे? ट्रांजिशन आपको यहाँ से देखने को मिल रहा है। ये ट्रांजिशन आप समझने की कोशिश करोगे तो this is the old map of the Mahajanapadas, उसमें magadh ये है। आप जब नया मैप देखोगे तो आपको यहाँ पे पाटलिपुत्र दिखेगा, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? और ये पाटलिपुत्र से ऑलमोस्ट यहाँ से इन सब विस्तारों को डायरेक्टली कंट्रोल करने की कोशिश की जाती थी। Can you imagine this points? ये मैप जो है ये अशोक के द्वारा जो स्टोन इंस्क्रिप्शंस इशू किए गए थे, पत्थर के ऊपर अशोक ने अपने शिलालेख यहाँ पे कंपाइल किए थे, उसका मैप है। और यहाँ पे जब स्टोन इंस्क्रिप्शन की हमको नॉलेज मिल रही है, इन्हीं के बेसिस के ऊपर से हम लोग ये कह सकते हैं कि भाई साहब यहाँ साम्राज्य बिल्डिंग हो गया था। और इसी के कारण यहाँ एनसीईआरटी के अंदर क्या लिखा गया है, एन अर्ली एम्पायर। क्या लिखा गया है? एन अर्ली एम्पायर, प्रारंभिक साम्राज्य की बात की गई है। Getting my point? तो आज हम लोग इतना ही रखते हैं। Today I am keeping this much only, क्योंकि आज मेरा जो आपको इंटेंशन जो डिस्कस कराना था वो था magadh का साम्राज्य विस्तरण एंड magadh के अंदर ही क्यों साम्राज्य बना, why the empire was built in Magadh and not some other place, what factors were associated with the development of Magadh and eventually how the economic play its own role. समझे? ये पॉइंट अगर आपने समझ लिया हो, when we compare with the other kingdoms, तो आप आराम से magadh की कंडीशंस को समझ पाओगे। मैं थोड़ा खिसक जाता हूँ, so that if you want to make और if you want to take a screenshot, you can take a screenshot for the same, क्योंकि इसमें यही पॉइंट्स आपके मोटे-मोटे तौर के ऊपर कवर करेंगे आप कि ज्योग्राफी का रोल है, रिसोर्सेज का रोल है, वाटर की अवेलेबिलिटी है, रिवर के अंदर एग्रीकल्चर की अवेलेबिलिटी है, आयरन टूल्स का रोल है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में रूलर्स की डायनेस्टी मैंने आपको बताया, बिंबिसार, महापद्मानंद, अजातशत्रु जैसे रा-, राजा बता दिए सर, ठीक है। अथॉरिटी की बात की, आर्मी के अंदर मॉडर्नाइजेशन हुआ, बड़ी ब्यूरोक्रेसी बनती है, एलिफेंट्स का यूज़ करना, वी ऑल्सो फाइंड इकोनॉमी का डाइवर्सिफिकेशन होना। और यहाँ पे मैंने आपको बताया कि सिल्वर पंचमार्क कॉइन्स इनफैक्ट आप कैश में सैलरी के रूप में दे रहे हो। तो ओवरऑल ये सब के सब फैक्टर्स magadh के फेवर में थे। All this factors were in favour of Magadh and Magadh के फेवर में ये सब फैक्टर्स थे। इसके कारण out of the 16 Mahajanapadas Magadh was able to build the empire. समझे कि नहीं समझे? तो ये तो मोटी-मोटी बात थी magadh के बारे में। अब ये जो session है इसको हम लोग यहाँ पे कंक्लूड करते हैं, क्योंकि I have, uh, taken around one and half hours to discuss and explain you कि how the expansion and how the situation was created in Magadh. ठीक है, कल के क्लास के अंदर जब मैं आपको मिलूंगा तो मैं आपको मौर्य से शुरू करूंगा और बताऊंगा कि कैसे मौर्यन एम्पायर का फॉर्मेशन हुआ। बट इसके पहले अगर आप में से जो भी स्टूडेंट हम लोग के साथ जुड़ना चाहता है and they want to join us on the Unacademy platform, you are most welcome. मैं फोर्टीन्थ मतलब परसों से I am starting with a new batch And this batch will be on the ancient and medieval history for history optional. मतलब 14 जुलाई से मैं करीबन 67 सेशंस लूँगा, टू आवर्स इच। उसमें history ऑप्शनल का बेसिस के अंदर आपको पढ़ाऊँगा कि कैसे यहाँ पे डेवलपमेंट हुआ द मगधन एम्पायर का, किन कंडीशन में magadh से लेके और भी चीज़ें हैं, स्टोन एज से लेके अशोक से लेके अकबर तक की पूरी जो कहानी वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आपने इनफैक्ट सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, if you want to take a subscription, please use this discount code PN live. You can take a one और टू ईयर सब्सक्रिप्शन। अभी सब्सक्रिप्शन फोर्टीन जुलाई तक अवेलेबल है डिस्काउंटेड रेट्स में। 25% जीएस और ऑप्शनल दोनों का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन लोगे तो अवेलेबल है। 10% विद डिस्काउंट कोड इतना होता था 57,500 वन ईयर सब्सक्रिप्शन का, उसमें भी एक्स्ट्रा 10% है। टोटल क्या है, 25 plus 10 plus 10, 45% flat discount. You can take it for one year और two year. EMI facility is available, you can choose whatever आपको अफोर्डेबल होता है। और कोई क्वेरी हो तो ज़रूर से मुझे बताइएगा कमेंट्स के अंदर, या अनअकैडमी के एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, मैं वहाँ पे आपके मैसेजेस को रीड कर पाऊँगा, क्योंकि वहाँ पे मैसेज आप मुझे कर सकते हो। खैर, हम लोग आज का session यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। कल मिलेंगे तो मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि मौर्यन एम्पायर कैसे पावर के ऊपर आया और मौर्यस की कहानी कैसे चलती है सर। ठीक है, like share and subscribe to this platform. I will see in the next session. Till then keep studying and all the best. Thank you very much.